बोलो श्री Prannath प्यारे की, बोलो श्री Satguru महाराज की। उठ के आए आसन अपने गृह विश्राम, एह बात मैं किनको कहूँ, कौन माने इस ठाम, कौन माने इस ठाम। एक ठौर कथा मिने भाई गांग जी देत श्रवण। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। प्राणाधार आत्म संबंधी सुंदर साथ जी, कल के प्रसंग में हमने सुना कि किस तरह से नियम पूर्वक निष्ठापूर्वक चौदह वर्ष तक भागवत सुनने के पश्चात श्री देवचंद्र जी की कसौटी हुई, उनकी परीक्षा हुई और उसके पश्चात उनको राज जी ने अपने वास्तविक रूप में दर्शन दिया। जैसा स्वरूप परम धाम में मूल मिलावे में सिंहासन पर विराजमान है, वैसे ही स्वरूप ने दर्शन दिया। और श्री श्यामा जी अर्थात श्री देवचंद्र जी से कुछ बातचीत हुई, कुछ प्रश्नोत्तरी हुई, जिसका वर्णन कल हमने सुना। और उसके सार को तारतम के बीज वचन कह करके इसमें संबोधित किया गया। उसके बाद राज जी अंतर्धान हुए, श्री देवचंद्र जी के हृदय धाम में आकर के विराजमान हुए और जब घर में आए, घर में आकर के विश्राम कर रहे हैं, तारतम की पहली चौपाई भी श्री देवचंद्र जी के द्वारा उसी समय अवतरित हुआ। वैसे कहने वाले तो राज जी का आवेश ही है, लेकिन ये चौपाई श्यामा जी के तरफ से अथवा श्यामा जी के भाव से कहा गया है, क्योंकि तारतम की पहली चौपाई क्या कहती है? निज नाम श्री कृष्ण जी अनादि अक्षरातीत, सो तो अब जाहिर भय सब विध वतन सहित। इसमें बहुत सारे विद्वान या सुंदर साथी कहते हैं कि राज जी ने कहा श्यामा जी को कि मेरा नाम श्री कृष्ण जी है और मैं अब जाहिर हुआ हूँ। तीसरे चरण में देखिए तो पता चलेगा कि चौपाई कह रही है सो तो अब जाहिर भय। सो तो मतलब वह तो, और वह जो शब्द प्रयोग हुआ है वो संस्कृत व्याकरण के हिसाब से प्रथम पुरुष में और अंग्रेजी व्याकरण के हिसाब से थर्ड पर्सन में। अगर राज जी स्वयं कह रहे होते तो कहते कि मैं तो अब जाहिर हुआ। श्यामा जी कह रही हैं कि जिस अक्षरातीत ने ब्रज रास में श्री कृष्ण जी के रूप में लीला की, क्योंकि निज नाम है, नाम का तात्पर्य होता है पहचान, कि परमात्मा की पहचान ब्रज और रास में किस रूप में थी। इससे पहले, जागने लीला से पहले परमात्मा की पहचान श्री कृष्ण जी के रूप में ही थी और वह परमात्मा अब जाहिर हुए हैं, ऐसा श्यामा जी के द्वारा ये चौपाई अवतरित हुई। उसके बाद <clears throat> दूसरी, तीसरी, चौथी और पांचवी जो चौपाई है वो श्री जी जब दीप बंदर पहुंचे वहां अवतरित हो गई। और जब श्री जी अनूप शहर पहुंचे तो दीप बंदर में जो दूसरी चौपाई अवतरित हुई थी वो श्री श्यामा जी वर सत्य है नहीं, जबकि श्री देवचंद्र जी वर सत्य छे ऐसा था। जब अनूप शहर पहुंचे वहां प्रकाश हिंदुस्तानी की वाणी अवतरित हो रही थी, तो वहां प्रगट वाणी के अंदर, क्योंकि प्रगट वाणी में पूरी छह चौपाई है, तो वहाँ छठी चौपाई भी अवतरित हुई और जो श्री देवचंद्र जी वर सत्य छे ऐसा ऐसी चौपाई है उसके जगह पर बदल करके श्री श्यामा जी वर सत्य है ये चौपाई अवतरित हो गई। तो कुल मिला करके छह चौपाई का जो तारतम्य है वो अनूप शहर जा करके पूरा हुआ। और वहाँ सनंद ग्रंथ के अवतरण के समय में निजनाम श्री कृष्ण जी की जगह पर निजनाम श्री जी साहेब जी अवतरित हुआ। उसका भी अर्थ कुछ अनर्थकारी नहीं है, क्योंकि औरंगजेब तक वाणी का संदेश पहुंचाना है तो जिस तरह से वाणी कहती है सुर असुर सबों को ए पति, सब पर एक ही दया, कि वो सुर का भी परमात्मा है, सुर मतलब देवताओं का और असुर मतलब राक्षसों का। और वाणी में सुर असुर विशेष रूप से Hindu और मुसलमानों को कहा गया है, सामान्य रूप से उनकी रहनी को, उनके आचरण को देख करके। और वाणी में कहा Veda आया देवन पे असुरन पे कुरान। तो Hindu और मुसलमान सबका है वो परमात्मा। हाँ, अपनी भ्रामक बुद्धि के कारण, अपनी सांप्रदायिक कट्टरता के कारण लोग स्वीकार न करें वो अलग बात है, लेकिन परमात्मा तो सबके लिए है। जैसे सूर्य का प्रकाश कभी ये नहीं देखता कि ये सुंदर फूल है, ये सुंदर नदी है, ये तालाब है, यहाँ पर मैं अपना प्रकाश दूंगा, और ये कीचड़ है, ये गंदगी है, वहाँ मैं अपना प्रकाश नहीं दूंगा, वहाँ मैं अंधेरा ही रहने दूंगा। उसी तरह से परब्रह्म परमात्मा के लिए, क्योंकि ये सारी सृष्टि ही उसकी है। हाँ, जीवों का आचरण कुछ अलग-अलग है तो उनके आचरण के हिसाब से। अब जो Hindu परंपरा में जिन्होंने जन्म लिया उनके लिए कट्टरता इस प्रकार की है कि वो ये मान ही नहीं सकते कि परमात्मा संस्कृत के अलावा और कोई शब्द से पाया जा सकता है। परमात्मा को अगर जानना है तो इन ग्रंथों को ही पढ़ना पड़ेगा, इन्हीं शब्दों के द्वारा, और जैसी पूजा पद्धति हम अपनाते हैं उसके द्वारा ही परमात्मा पाया जा सकता है। ये हिंदुओं की कट्टरता है। और मुसलमानों की कट्टरता क्या है कि यदि हमें सत्य ज्ञान लेना है तो वो उर्दू, अरबी, फारसी में ही होना चाहिए। जब दिल्ली में श्री जी पहुँचे, औरंगज़ेब तक संदेश पहुँचाने के लिए वो अपने तरफ से मशक्क़त कर रहे हैं सुंदर साथ के साथ, तो वहाँ की, के कुछ मौलवियों ने देख करके कहा, वाणी के सिद्धांत को देख करके कहा कि बाता तो बरहक है पर हमें रवा नहीं इस ठाम। कि बात तो अच्छी है लेकिन चूंकि हिंदी में ये बात लिखी है इसलिए हम नहीं मान सकते, हमारे लिए तो उर्दू, अरबी, फारसी चाहिए। तो उनके हिसाब से खुदा जो है उर्दू, अरबी, फारसी के अलावा और कुछ समझता ही नहीं। इसीलिए किसी कवि ने कहा कि मानने वाले जो राम के, उन्हें इस्लाम से बू आती है। बू मतलब बदबू, गंध। मानने वाले जो राम के उनको इस्लाम से बू आती है, मानने वाले जो इस्लाम के उनको भगवान से बू आती है। कौन चलेगा या खुदा तेरे नक्शे कदम पर, यहाँ इंसान को इंसान से बू आती है। जो Hindu हैं उन्होंने अपने धर्म ग्रंथ नहीं पढ़े ढंग से, जो मुसलमान हैं उन्होंने अपने धर्म ग्रंथ नहीं पढ़े, क्योंकि जितने भी लोग यदि ढंग से कुरान पढ़ लें तो कोई आतंकवादी बने ही नहीं। लेकिन परमात्मा है तो सबका, तो उस सबके परमात्मा को, सबके परमात्मा की पहचान करानी है, किसी एक भाषा के बंधन में बंध करके संभव नहीं हो सकता। इसीलिए ये दूसरा तारतम्य अवतरित हुआ। इसमें श्रीजी और साहेब शब्द है। श्रीजी शब्द, श्री शब्द संस्कृत भाषा का है।
श्री का तात्पर्य होता है जो संपूर्ण सभी प्रकार के ऐश्वर्यों से युक्त मालिक है, उसको श्री कहा गया है परमात्मा के लिए। और जो जी शब्द है वो सम्मान सूचक है। इसी तरह से जैसे श्री कृष्ण शब्द है, जिन्होंने ब्रज और रास में कृष्ण जी के रूप में लीला की थी, कृष्ण उनको कहा गया। और जो सबके आकर्षण का केंद्र है उसको भी कृष्ण कहते हैं। और उसमें भी जो जी शब्द है वो तो संस्कृत का नहीं है, सम्मान सूचक शब्द है। तो <coughs> इसी तरह से श्री जी शब्द हिंदुओं के लिए और साहेब शब्द ये फारसी भाषा का है, ताकि ये माने, क्योंकि साहेब तो मुसलमान भी कहेगा, ठीक है, जो ईसाई व्यक्ति है वो भी साहेब शब्द को मानता है, वो सोहब कहता है। तो इस तरह से Hindu और मुसलमान वो परमात्मा सबका है। इस संसार में श्री जी साहेब के रूप में वो प्रकट हुआ है, जिसकी पह जिसकी पहचान के लिए, जिसकी प्रतीक्षा आज तक दुनिया के लोग कर रहे थे। इस तरह का भाव दूसरी चौपाई का है, मतलब निज नाम श्री जी साहेब जी का है। तो इसमें कोई भेद नहीं है, सिर्फ भाषा का भेद है, सिर्फ समझ का फर्क है। तो ये दो तरह के तारतम्य का भेद मैंने आपको अभी बताया। अब पहला तारतम्य और पहले तारतम्य की भी पहली चौपाई निज नाम श्री कृष्ण जी अनादि अक्षरातीत, ये चौपाई श्री देवचंद्र जी के द्वारा अवतरित हो गई, देवचंद्र जी के माध्यम से। अब घर में विचार करते करते वो क्या सोच रहे हैं कि ये बात मैं किनको कहूँ, कौन माने इस ठाम, ये कौन मानेगा मेरी बात को, क्योंकि आज आप वाणी की बात किसी के सामने कहने लग जाते हैं, किसी नए व्यक्ति के सामने, तो कहते हैं आपकी बात तो कुछ नई नई सी लग रही है और आपके पास ज्ञान नहीं है, आपके आपको पता नहीं है कि समझाना कैसे, तो आप सो, आप खुद सोच में पड़ जाएंगे कि ये ज्ञान तो इतना नया है, 400 साल ही हुए, और दुनिया में जितने संप्रदाय हैं या विशेष जो धर्म ग्रंथ हैं वो तो हजारों वर्ष पुराने हैं। Veda सृष्टि के प्रारंभिक ग्रंथों में से है, सृष्टि का सब सर्वप्रथम ग्रंथ है। फिर उसके बाद आर ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद, फिर दर्शन, तो ये सभी जो ग्रंथ हैं वो तो पहले से ही थे। और आपका जो धर्म ग्रंथ है जिसको आप श्रीमुख वाणी कहते हैं, Kulzam-Swaroop कहते हैं, स्वरूप साहब कहते हैं, तो ये तो नया है। ऐसा लोगों का प्रश्न होता है और आपके पास भी जवाब नहीं होता क्योंकि आपने कभी इस विषय में चिंतन नहीं किया है। तो जब भी आप किसी को कहने जाएं तो लोगों को क्या लगेगा कि पहले तो वो आधा अधूरा सोचते हैं और उनको लगता है कि ये जो ज्ञान है वो तो जितना पुराना हो वो, वो उतना ज्ञान सही होना चाहिए, पुराना हो तभी वो सत्य हो, ऐसा लोग मानते हैं। पहली बात तो ऐसा नहीं है कि जो पुराना हो वही सत्य हो, क्योंकि हो सकता है कि आज से पचास साल पहले जो सिद्धांत सही माना जाता रहा होगा समाज में, जो प्रचलन होगा या जो परंपरा रही होगी, उसका पालन आज नहीं होता है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। तो आप ये नहीं कह सकते कि पुराना है तभी सच है, ये तो सामान्य समझदारी की बात है। और वैसे आपको पुराना ही ढूंढना है तो वाणी में जो भी बातें की गई है परमात्मा से संबंधित, वो कोई नया सिद्धांत नहीं है, क्योंकि सत्य तो कभी नया और पुराना नहीं होता है। ऐसा नहीं है कि आज से सौ साल पहले सूर्य पश्चिम में उदय होता था, आज पूर्व में उदय हो रहा है, ऐसा तो नहीं है। सूर्य पूर्व में उदय होता है, पश्चिम में अस्त होता है, ये पहले भी सत्य था और आज भी सत्य है। इसी तरह से परमात्मा की धाम, स्वरूप और लीला से संबंधित जो भी बातें वाणी में लिखी गई है, वो तो अनादिकाल से वही सत्य है, अनंत काल तक वही सत्य रहने वाला है। परमात्मा अपने दिव्य ब्रह्मपुर में रहता है, ये बात कोई नई थोड़ी है। उपनिषदों में लिखा हुआ है कि दिव्य ब्रह्मपुरे ही यश व्योमनि आत्मा प्रतिष्ठित। अच्छा, ये हद बेहद से परे परमात्मा है, ये बात कोई नई थोड़ी है। हाँ, लोगों को नहीं पता वो अलग चीज है। धर्म ग्रंथों में पहले से ही लिखा हुआ है। हम जैसे प्रार्थना करते हैं ना, स्कूल में सिखाया जाता है कि असतो मा सद्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्योर्मा अमृतम गमय। इसमें क्या बताया है कि असत्य से, हे परमात्मा, आप हमें असत्य से सत्य की तरफ लेके चलिए, तमस से अंधकार से प्रकाश की तरफ लेके चलिए, और मृत्यु के चक्र से आप हमें अमरत्व की तरफ अथवा मोक्ष की तरफ लेकर के चलिए। तो इससे ये स्पष्ट है कि परमात्मा यहाँ तो नहीं है, जहाँ ये सभी चीज़ें हैं, असत है, मृत्यु है, तमस है, इससे परे परमात्मा है, ये तो पहले से स्पष्ट है। अच्छा, परमात्मा की लीला से संबंधित जो बातें हैं, तो सारी बातें पहले से ही धर्म ग्रंथों में संकेत रूप में लिखा गया है। लेकिन वाणी की महिमा ये है कि वाणी में उन सभी रहस्यों को खोला गया है। वाणी के अतिरिक्त कोई भी उन रहस्यों को नहीं खोल सकता है, नहीं समझ सकता है। लेकिन लोगों को अब ये बात नहीं लगती है क्योंकि उन्होंने पढ़ा ही नहीं है। उनको ये भी नहीं पता कि जिसको तुम पुराना कहते हो वो उसमें लिखा क्या हुआ है। तो अब देवचंद्र जी सोच रहे कि इस बात को कौन मानेगा।
तो सोचते सोचते उन, उनके मन में एक बात आई, क्योंकि प्रेरणा देने वाले तो राज जी हैं। राज जी ने कहा कि मैं भेजूंगा तमाम, तो उन्होंने उनके मन में प्रेरणा हुई कि गांगजी भाई भी तो साथ में जाते थे चर्चा सुनने के लिए, तो अन, अंदर से अंतः प्रेरणा हुई कि उनको सुनाई जाए। तो गांगजी भाई जब चर्चा से उठ रहे थे, वापस लौट रहे थे, तो उनके सामने श्री देवचंद्र जी ने बात रखी। किस तरह से बात रखी <coughs> कि वैसे यहाँ चौपाइयों में वर्णन नहीं है, लेकिन सामान्य रूप से हम समझ सकते हैं कि देवचंद्र जी ने कैसे समझाया होगा कि भागवत के अंदर रास की लीला का संक्षेप में वर्णन है, मतलब वो भी संकेत में, और वो भी प्रतिबिंब की लीला का। इसी तरह से ब्रज की लीला का थोड़ा बहुत वर्णन है, योग माया सिर्फ नाम मात्र के लिए लिखा गया है। इसी तरह से महाप्रलय में इस ब्रह्मांड का नाश हो जाता है, ये सारी बातें लिखी हुई है। तो श्री देवचंद्र जी ने उनको समझाया होगा गांगजी भाई जी को कि महाप्रलय के बाद परमात्मा कहाँ पर रहता है, कहाँ रहेगा। अखंड ब्रज और रास की बात करते हैं, ये दुनिया तो अखंड है ही नहीं, फिर दुनिया के न रहने पर अखंड ब्रज और रास का अस्तित्व कहाँ पर रहेगा। जब इस तरह की बातें सुनी तो अब गांगजी भाई के मन में जिज्ञासा हुई कि ये बात तो हम भी इतने वर्षों से भागवत सुनते आ रहे हैं, लेकिन हमारे मन में तो कभी नहीं आई। तो अब गांगजी भाई रुचि के साथ में देवचंद्र जी की बात सुनने लग गए, रास्ते में खड़े होकर के बात कर रहे हैं। अब बात करते करते क्या हो गया कि एक पनिहारिन थी पानी भरने वाली, क्योंकि पहले पानी भरने के लिए घड़ा लेकर के गगरी उठा करके दूर जाना होता था, कहीं कुएं में या कोई भी जल स्रोत में जा कर के पानी भर के लाना होता था। तो पनिहारिन पानी भरने के लिए जा रही थी तो देखा कि दो लोग खड़े होकर के बात कर रहे हैं। अब पहली बार देखने पर तो कोई ऑड नहीं लगता, कोई खड़ा है बात कर रहा है, लेकिन उन्होंने देखा दूसरी बार भी जब पानी भरने जा रही थी तब भी वो दोनों वहीं पर खड़े हैं बात कर रहे हैं, काफ़ी लंबा समय हो चुका है। फिर तीसरी बार भी उन्होंने देखा कि पानी भरने के लिए जब आ रही है तो तब भी ये लोग खड़े होकर के बात कर रहे हैं, इनको शरीर की सुध भी नहीं है, इनके पैरों में दर्द भी नहीं हो रहा होगा, कौन आ रहा है कौन जा रहा है कुछ अता पता नहीं है। तो बनिहारिन ने टोक दिया कि ये भाई आप लोग बैठ कर के बात क्यों नहीं कर लेते, मैं तीन बार पानी भर के आ चुकी हूँ और आप तब से खड़े हैं। जब ऐसा कह करके पनिहारिन ने टोक दिया, तब जाए शरीर की सुध आवे याद, विचार कहे से दो याद करे बुनियाद। अब पनिहारिन के कहने के बाद उनको अपने शरीर की सुध हुई, शरीर की याद आई कि अरे हम तो यहाँ खड़े हैं। तो अब दोनों, क्योंकि देवचंद्र जी के अंदर तो राज्य विराजमान है और उस राज्य के प्रेरणा से जो गांगजी भाई चर्चा सुन रहे हैं, देवचंद्र जी की बात सुन रहे हैं, तो उनको भी अपनी बुनियाद याद आई। बुनियाद का मतलब मूल, मूल मतलब हमारा मूल कहाँ है? परम धाम। तो परम धाम की उन्हें याद आई। अब गांगजी भाई जी सोचने लग गए कि ये बात अगाध है, है कछु अलौकिक रोशन, कि ये तो कुछ अलौकिक बात है और ये जो ज्ञान है वो अगाध है। अगाध मतलब अपार है, इसकी महिमा। तो गांगजी भाई जी ने पूछा कि देवचंद्र जी, हम और आप दोनों तो साथ में भागवत सुनने जाते थे। तब गांगजी भाई ने पूछिया, हम तुम भागवत सुनते दोए, ए प्रश्न तुम कहाँ से लावत, तुम मोहे बताओ सोए। क्या आप मुझे बताइए कि आप ऐसे प्रश्न कहाँ से लेकर के आ रहे, क्योंकि हम तो साथ में भागवत सुनते थे। कांजी भट्ट जी ने तो ऐसी कोई बात बताई नहीं, क्योंकि मैं तो साथ में होता था और मेरे मन में भी इस तरह की कोई बात नहीं आई, आपके अंदर ये बात कहाँ से आई? तब श्री लालदास जी कह रहे हैं कि गांगजी भाई को देखिया, गांगजी भाई को जब देखिया वस्त्र का पूरा पात्र, तब कछु चले बतावते सत बोए रज मात्र। अब गांगजी भाई को देखा कि ये पात्र हैं, ये रुचि लेकर के सुनने वाले हैं, क्योंकि दूसरी बीतकों के अंदर श्री लालदास जी कृत बीतक में तो ये वर्णन नहीं है, लेकिन दूसरी बीतकों में ये प्रसंग आता है कि देवचंद्र जी के मन में ये विचार आया कि ये ज्ञान मैं किसे दूं। अंदर उनको कुलबुलाहट हो रही कि मुझे किसी को तो ये ज्ञान देना है। अब उन्होंने एक नाई को कहा कि तू बैठ करके चर्चा सुन। अब उसकी रुचि तो थी नहीं। देवचंद्र जी ने सोचा कि नाई दिन भर में जितने कमाई कर लेता है मैं उतना दे दूंगा, लेकिन इसको बैठा करके चर्चा सुनाऊंगा। अब नाई ने थोड़े समय तक सुना, लेकिन अब उसको समझ में ही नहीं आए बात। अब जो जिस जो चीज़ समझ में नहीं आती वो चीज़ गलत लगती है, बुरी लगती है, बोरिंग भी लगती है। तो नाई ने कहा कि नहीं, मुझे नहीं सुनना है, क्योंकि उसके अंदर वो पात्रता ही नहीं थी। गांगजी भाई जी के अंदर पात्रता है, रुचि है, तो देवचंद्र जी ने अब सारी बात बताई। सारी बात का मतलब कि ये जो बातें हैं भागवत की या परमात्मा की पहचान से संबंधित, वो उनके अंदर कैसे आई। तो देवचंद्र जी ने क्या कहा, फिर जन्म से लेके आए नए नगर, जन्म से लेकर के जो ग्यारह वर्ष की उम्र में उनके मन में प्रश्न उठे थे और वहाँ से खोज के क्रम में कैसे कच्छ फिर भोजनगर होते हुए नौतनपुरी पहुँचे और वहाँ किस तरह से उन्होंने भागवत की चर्चा सुनी और उससे पहले जब जब भी उनको दर्शन हुआ था दोनों वक्त का, और ये तीसरी बार जो दर्शन हुआ और दर्शन दे करके जो राज्य ने समझाया वो सारी बातें बताई कि किस तरह से परमात्मा की कृपा से ये सारी बातें मुझे पता चली। तो अब गांगजी भाई जी वहाँ से बहुत प्रसन्न हुए और उन्होंने सोचा, जैसे देवचंद्र जी सोच रहे हैं, प्रत्येक ब्रह्म सृष्टि का ये कर्तव्य है। हम जब तारतम्य लेते हैं तो क्या कहते हैं, ये सुख देऊं ब्रह्म सृष्टि को तो मैं अंगना नार। तो श्री देवचंद्र जी के अंदर जो श्यामा जी की आत्मा विराजमान है, उनके मन में भी यही तड़प है कि कब हमारी जो ब्रह्म सृष्टियां हैं, आत्माएं हैं, वो जागृत हों, तो वो अपने तरफ से प्रयास कर रहे हैं। इसी तरह से गांगजी भाई को जब ये ज्ञान मिला तो उनको लग रहा है कि ये ज्ञान और कोई भी सुने, क्योंकि दुनिया में कितने सारे गांगजी भाई जी जैसे होंगे जिनको पता नहीं होगा, और पता न होने से, परमात्मा की पहचान न होने से कोई भागवत के पीछे पड़ा होगा, कोई रामायण के पीछे पड़ा होगा, कोई महाभारत के पीछे, कोई रामचरितमानस के पीछे, कोई किसी नदी में नहा करके सोच रहा होगा कि इससे मेरी मुक्ति हो जाएगी, कोई किसी ऐसे गुरु से जो स्वयं माया में डूबा हुआ हो, स्वयं आडंबरी हो, ऐसे गुरु के साथ जुड़ करके भी अपने आप को कृतकृत्य समझता होगा, बाहरी वेशभूषा को देख करके। बहुत सारे लोग हैं ऐसे दुनिया में। जैसे किसी साधु ने कहा ना, गुरु लोभी चेला लालची, दोनों खेले दाव, भव सागर में डूबते बैठ पत्थर की नाव। तो ऐसे कितने गुरु ऐसे होंगे जिनको शिष्यों से सिर्फ अर्थ की कामना होगी, सिर्फ प्रतिष्ठा की, इज्जत की, सम्मान की कामना होगी, और उनके अंदर उस चीज़ के लिए योग्यता पात्रता भी नहीं होगी, लेकिन शिष्यों को उनकी पहचान नहीं होती है। क्योंकि कई बार हमें बचपन से ही सिखा दिया जाता है कि जो गुरु हो, गुरु कुछ कहे तो उस पर सवाल नहीं करना चाहिए, आंख बंद करके मान लेना चाहिए। और बहुत सारे लोगों ने अपने स्वार्थ से श्लोकों की रचना कर दी और कहने लगे गुरु वाक्यम ब्रह्म वाक्यम। ऐसा नहीं होता। गुरु वाक्य ब्रह्म वाक्य नहीं है। हाँ, ब्रह्म वाक्य गुरु वाक्य जरूर है, क्योंकि परमात्मा ही तो सबका गुरु है ना।
लेकिन गुरु परमात्मा नहीं हो सकता, क्योंकि परमात्मा पूर्ण है, उसके अलावा और कोई पूर्ण हो ही नहीं सकता। इस बात को वाणी और बीतक में जितनी अच्छी तरह से बताया है कि इससे बड़ा कोई उदाहरण हो ही नहीं सकता। तो ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जिनको परमात्मा की पहचान नहीं होगी। अब गांगजी भाई के मन में भी वही ललक है, वही तड़प है कि श्री देवचंद्र जी के तरह ही कि वो भी चाहते हैं कि दूसरे ब्रह्म सृष्टियों की जागृति हो। तो उन्होंने श्री देवचंद्र जी से आग्रह किया, क्योंकि वो सामान्य रूप से देवचंद्र जी से लौकिक धन उनके पास में अधिक था, घर उनका बड़ा था। तो उन्होंने सोचा कि श्री देवचंद्र जी से कहा कि सदगुरु महाराज, क्योंकि अब तक वो देवचंद्र थे, राज्य जब विराजमान हुए तो उनको सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी कहा गया। तो उन्होंने कहा कि सदगुरु महाराज, मैं चाहता हूँ कि आप मेरे घर में आए, आप ही का घर है खैर, और वहाँ रह कर के सुंदर साथ को, लोगों को, जितने भी लोग जुड़ने वाले ब्रह्म सृष्टियों को इस अलौकिक चर्चा का लाभ दें, क्योंकि मेरे जैसे बहुत सारे गांगजी भाई होंगे, बहुत सारे ऐसे जिज्ञासु होंगे जो ब्रह्म सृष्टि होंगे और जिनको कुछ पता नहीं होगा, और सुंदर साथ की जो भी सेवा होगी वो सेवा मैं करूँगा, आप बस सुंदर साथ को चर्चा दीजिए, ज्ञान दीजिए। अब गांगजी भाई के इस निवेदन को, इस सेवा भावना को स्वीकार करके श्री देवचंद्र जी ने कहा कि ठीक है, मैं आपके घर में चर्चा करूंगा। अब अगला जो प्रकरण है उसमें महामती श्री लालदास जी ने पहले तो संक्षेप में श्री देवचंद्र जी के परिवार का भी वर्णन किया है, श्री मिहिर राज जी के परिवार का भी वर्णन किया है। वो क्योंकि वो वर्णन हम हर साल सुनते आए हैं, इसलिए मैं परिवार के सदस्यों का अलग से अभी नाम नहीं ले रहा हूँ। आगे प्रसंग आएगा तो हमें पता चलता ही जाएगा। और अब जितने लोग चर्चा सुन करके तारतम्य ज्ञान ग्रहण करते हैं, सुंदर साथ के समूह में शामिल होते हैं, उनके विषय में श्री लालदास जी बता रहे कि सबसे पहले गांगजी भाई धरे कदम। Nijanand दर्शन में Nijanand संप्रदाय समझ लीजिए, इसको कते परंपरा में दीन ए इस्लाम भी कहा गया है। इसका मतलब है शांति का मार्ग, आनंद का मार्ग। अगर उसको हम कहें तो निज आनंद कहते हैं। तो इस Nijanand के मार्ग में गांगजी भाई जी ने सबसे पहले अपने कदम रखा और सिर्फ तारतम्य ज्ञान लेकर के सुंदर साथ की जमात में नाम के लिए शामिल नहीं हुए। उन्होंने क्या किया, सेवा करी श्री देवचंद्र जी की, कदमों सौंपी आत्म। श्री देवचंद्र जी के चरणों में अपनी आत्मा को सौंप दिया, समर्पित किया स्वयं को, और फिर आगे उनके परिवार का भी वर्णन किया है। अब मैं सभी लोगों का नाम नहीं ले रहा हूँ क्योंकि नाम लेते रहूँगा तो समय बहुत अधिक हो जाएगा, हमारे पास इतना समय नहीं है। सोचे कि अगर बीतक की बहुत अच्छे से व्याख्या करनी है, एक एक शब्द की, एक एक प्रसंग की, एक एक गहराई की, तो दो महीने का समय भी शायद कम पड़ जाए। और हमें तो औपचारिकता ये है कि एक महीने में पूरा करना है, तो मैं नाम वगैरह बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ रहा हूँ और सीधे प्रसंग में आ रहा हूँ कि सबका नाम वर्णन किया। और अब आगे श्री लालदास जी कह रहे हैं कि जब श्री देवचंद्र जी वर्णन करते थे इन सभी सुंदर साथ के सामने, जब श्री देवचंद्र जी परम धाम का वर्णन करते थे, उस परिस्थिति का, उस अवस्था का वर्णन करते हुए कहा कि समय श्री देवचंद्र जी चर्चा करते जब इत काहू को बोलने की ताकत न रहे वे तब। श्री देवचंद्र जी जब चर्चा करते हैं तो बीच में बोलने की ताकत किसी की नहीं है। और यहाँ बात जाहरी ताकत की नहीं है। अगर लौकिक रूप से कहना हो तो कोई भी उठ करके ऐसे हल्ला करके चला जाता, लेकिन यहाँ ताकत न होने का मतलब चूंकि सुनने वाले भी पात्र हैं, सुनने वाले जिज्ञासु हैं, तो जब चर्चा सुन रहे हैं श्री देवचंद्र जी की, पहली बात तो राज्य वर्णन कर रहे हैं उनके अंदर से, और कैसे वर्णन कर रहे हैं मैं थोड़ा सा आगे वर्णन करूं फिर इस प्रसंग में वापस आऊंगा। कहते हैं चर्चा जोश में करे, कहें भाव से मुख, भाव से और जोश पूर्वक चर्चा करते हैं, और या समय इन साथ को कहियो न जाए सुख। सुंदर साथ को जो सुख मिल रहा था उस सुख के विषय में कहा नहीं जा सकता है। सोचिए कि जो सुख में होगा, जो आनंद में डूबा होगा, उसको फिर बीच में बोलने की आवश्यकता क्या पड़ेगी? वो तो उस आनंद से बाहर आना ही नहीं चाहेगा। कोई सुंदर साथ ये चाहेगा ही नहीं कि चर्चा बीच में बंद हो। और धन्य है गांगजी भाई, जिनकी सेवा धन्य है कि उन्होंने सुंदर साथ को ये सोचने का मौका ही नहीं दिया। क्योंकि कई बार क्या होता है, जैसे यहाँ पर माताएं हैं विशेष रूप से यहाँ चर्चा सुन रही हैं, मान लीजिए कि पाँच बजे की जगह पर साढ़े पाँच तक मैं चर्चा कर दूं तो माताओं को लगे कि अरे साढ़े पाँच हो रहा है, घर पे भी पहुंचना है पहली बात, दूसरा घर में पहुंच करके खाना बनाना है बच्चों के लिए, घर में इनके लिए ये करना है वो करना है, ये सारी टेंशन होती है कि नहीं।
और जितने पुरुष सुंदर साथ होंगे उनको कमाने की चिंता होगी। अगर मान लीजिए कि एक महीने के लिए दिन में तीन बार चर्चा की जाए, सुबह दोपहर और शाम, आप लोग आएंगे? नहीं आएंगे। और अगर आएंगे भी तो एक समय के लिए आएंगे, चर्चा सुनेंगे और चले जाएंगे। लेकिन ये तो काफ़ी समय तक, कई वर्ष तक यही दिनचर्या रही है ना। तो इसके पीछे देखिए श्री देवचंद्र जी के अंदर राज्य विराजमान है, चर्चा तो वो सुना रहे हैं, लेकिन गांगजी भाई जी की सेवा को भी भूला नहीं जा सकता और उनसे सेवा की शिक्षा लेनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने सोचा कि सुंदर साथ को किसी तरह की चिंता न हो कि भोजन की व्यवस्था कैसे करनी है, खाना बनाना है, घर में जा कर के ये काम करना है, वो काम करना है, नहीं। गांगजी भाई जी ने सबको चिंता मुक्त करने के लिए उन्होंने सारी व्यवस्था अपने घर पे ही कर रखी थी। हाँ, जो थोड़े दूर से आते थे वो अपनी सुविधा के हिसाब से चले जाते थे, लेकिन जिनको भी लगता था कि नहीं आज हम यहीं रुक करके चर्चा का पूरा आनंद लेंगे, क्योंकि पहले आज के जैसा बंधन नहीं था। आज क्या है, पहले के हिसाब से भौतिक सुविधाएं तो ज़्यादा हैं, लेकिन उसी हिसाब से बंधन भी उतना ही अधिक हो गया है। जितनी सुविधाएं बंधन भी उतना ही। पहले सुविधाएं नहीं होती थी, भले ही पानी भरने के लिए दूर जाना पड़ता होगा, लेकिन अगर कह दिया जाए कि नहीं घर बार छोड़ करके निकलना है, निकलने के लिए भी तैयार होते थे। आज मान लीजिए कि जागनी की यात्रा निकलती है ज्ञानपीठ से, उदाहरण के लिए यहाँ के जितने भी विद्वान हैं पूज्य स्वामी जी के साथ में हम निकलें और सरसावा के सुंदर साथ को आग्रह करें कि सुंदर साथ जी हर परिवार में से कम से कम एक व्यक्ति साथ में चले, क्योंकि सेवा कई प्रकार की हो सकती है। जो सुंदर साथ रहेंगे उनके भोजन की, आवास वगैरह की व्यवस्था करनी है, सुरक्षा की दृष्टि से पुरुष का भी होना आवश्यक है, ठीक है, गाड़ी वगैरह चलाने के लिए और साउंड सिस्टम के लिए, कैमरे के लिए, इस इतने सारे सुंदर साथ की आवश्यकता है। तो हर घर से एक सुंदर साथ की ज़रूरत है, ऐसा हम अगर कहें तो कितने सुंदर साथ तैयार होंगे। जबकि आज तो आप घर से निकलेंगे तब भी वीडियो कॉल के थ्रू आप घर पर प्रतिदिन बात कर सकते हैं कि आज हम यहाँ पर पहुँचे हैं, हम सब ठीक ठाक हैं, और जो घर पे होंगे उनकी परिस्थिति का भी हमें पता चलता रहेगा। आज तो इंटरनेट की वजह से ऐसा लगता है कि दुनिया बहुत छोटी है, प्रतिदिन हम चेहरा देख सकते हैं। लेकिन पहले पहले तो ऐसा नहीं था, एक बार घर से निकल गए तो निकल गए। चिट्ठी के माध्यम से वर्षों या महीनों के बाद में कोई संदेश मिला तो मिला, नहीं तो वो भी देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं समझते थे। सोचिए, मुकुंद दास जी हैं एक सुंदर साथ, बीतक में नाम आता है।
श्री जी की खबर सुनी, श्री जी की पहचान सुनी, नई नई शादी हुई थी, उनको पता चला कि श्री जी ने बुलाया है जागनी की सेवा के लिए। उन्होंने पत्नी से कहा चलो जागनी के लिए चलना है, सेवा के लिए चलना है। तो पत्नी ने कहा कि अभी अभी तो शादी हुए, मैं तो नहीं चल सकती। मुकुंददास जी ने कहा ठीक है, फिर मेरा प्रणाम स्वीकार करो। वहां से निकल गए। ऐसे कितने सुंदर साथ थे। श्री जी जब निकले सूरत से 500 की जमात थी, पन्ना पहुंचते पहुंचते 5000 की जमात थी। तभी तो उस दौर में जागनी इतनी तेज़ी से हुई। आज इसलिए नहीं हो पा रहे क्योंकि सुंदर साथ इस बंधन को छोड़ करके सेवा के लिए आगे आने के लिए तैयार ही नहीं है। तो यहाँ जो जागनी का दौर चला है उसके पीछे कारण यह है कि सब सुंदर साथ के अंदर त्याग भावना है। अपवाद होते हैं हर जगह पर, और हो सकता है कि किसी के अंदर माया का प्रवाह भी हो, लेकिन त्याग करने वाले सुंदर साथ बहुत हैं। आज के समय में यदि गांगजी भाई जी जैसे 10 भी सुंदर साथ मिल जाएं तो जागनी का जो कार्य है वो बहुत ही तीव्र गति के साथ में हो सकता है। क्योंकि देखिए, जागनी करने के लिए सिर्फ चर्चा करने वाले व्यक्ति का होना पर्याप्त नहीं है, ऐसे सुंदर साथ की भी आवश्यकता है जो जन जन तक पहुंच करके लोगों को मंच तक पहुंचने के लिए प्रेरित करे कि देखिए आप जिस परमात्मा की खोज अनेक रूपों में कर रहे हैं, अनेक मार्गों में कर रहे हैं, वो परमात्मा वास्तव में कैसा है उसको जानने के लिए आपको यहाँ पर जाना पड़ेगा। इस तरह से बात करने वाले सुंदर साथ की भी आवश्यकता पड़ेगी। अच्छा, अगर हजार दो हजार लोग आ गए तो उनकी व्यवस्था करने के लिए तो धन की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि भोजन खिलाना पड़ेगा, ठीक है, माइक, साउंड सिस्टम, ये गर्मी में पंखा, लाइट, पंडाल, इन सब की व्यवस्था करनी पड़ेगी। यात्रा अगर कहीं पे करना हो, किसी भी जगह पर अगर कार्यक्रम करना हो, मान लीजिए कि एक उदाहरण के लिए मुझे कार्यक्रम के लिए गुजरात जाना होगा, टिकट तो लगेगा, पैदल तो आज होगा नहीं आज के समय में, है ना। तो इस तरह से धन की भी आवश्यकता पड़ेगी। अच्छा, कोई ये सोचे कि नहीं हम तो धन दे देंगे इतने से जागनी होगी, तो ये भी संभव नहीं है, क्योंकि शारीरिक श्रम की भी आवश्यकता पड़ेगी, शारीरिक सेवा की भी आवश्यकता पड़ेगी। तो कुल मिला करके यह है कि जागनी के लिए तन मन धन के सेवा की आवश्यकता पड़ती है। और गांगजी भाई जी ने कुछ ऐसा ही किया, उन्होंने शरीर से भी सेवा की, धन से भी सेवा की, और वो दोनों सेवा तब कर पाए जब उनका मन सेवा में लग रहा था, तो उन्होंने तन मन धन से सेवा की। तो वहाँ अब सुंदर साथ जो देवचंद्र जी की चर्चा सुन रहे हैं, और ऐसी चर्चा की देवचंद्र जी के विषय में कह रहे हैं श्री लालदास जी कि भाव कार्ड दिखा वहीं सब चर्चा को रूप, कि जिसका वो वर्णन कर रहे हैं वो ऐसे भाव से कर रहे हैं कि वर्णन करें श्री राज को सुंदर रूप अनूप। राज्य के स्वरूप का वर्णन करते हैं, राज्य के सुंदर स्वरूप का वर्णन करते हैं। अभी थोड़ी देर पहले भी हमने वाणी गायन सुना कि राज्य का स्वरूप कैसा है, स्वरूप सुंदर संकोल सकोमल। तो ऐसे सुंदर स्वरूप का वर्णन करते हैं। कभी ब्रज की लीला का वर्णन करते हुए ब्रज की लीला का अनुभव कराते हैं, सिर्फ वर्णन ही नहीं अनुभव कराते हैं। कभी रास लीला का वर्णन करके दिखाते हैं, फिर सिर्फ वर्णन ही नहीं करते, साथ में शास्त्रों की साक्षी देते हैं, संत वाणी की, साधुओं के वाणी की साक्षी देते हैं। और जब इस तरह की चर्चा सुनते हैं तो सुंदर साथ मंत्रमुग्ध होकर के, निश्चिंत होकर के, माया के बंधन की तरफ ध्यान न दे करके चर्चा सुनते ही रहते हैं और बीच में बोलने की हिम्मत और आवश्यकता भी नहीं होती है। अब देवचंद्र जी के मन में कहते हैं, अंग में बड़ो उमंग साथ मिलावन को, सुंदर साथ को मिलाने का, राज्य से मिलाने का बहुत ही अंग में उमंग है। एक नया कोई जो आवत तो उमंग न मावे अंग मो। ये चौपाई में दोबारा फिर से दोहरा रहा हूं, अंग में बड़ो उमंग साथ मिलावन को, एक नया कोई जो आवत तो उमंग न मावे अंग मो। देवचंद्र जी को सबसे ज़्यादा खुशी कब होती है? जब कोई नया सुंदर साथ आता है। इस हिसाब से राज्य को रिझाना कितना सरल है। उनको रिझाने के बहुत सारे तरीके हैं, उनमें से एक बहुत सरल तरीका यह है कि कोई भी नया व्यक्ति, कोई भी नया सुंदर साथ राज्य की पहचान करे, कोई नई ब्रह्म सृष्टि राज्य की पहचान करके जागृत हो, तो राज्य को सबसे ज़्यादा आनंद उसमें होता है। राज्य को रिझाने का सबसे सरल मार्ग ये है। तो इस तरह से अब जागने का दौर चल रहा है और उधर क्योंकि मैंने कल की चर्चा में भी कहा था कि दो तनों से जागने की लीला होने वाली है, दूसरे तन का मिलाप कैसे होता है उनके विषय में भी अब आगे वर्णन करने जा रहे हैं। दूसरे तन का नाम क्या है? श्री मिहिर राज जी। उनके पिता का नाम है केशव ठाकुर। मिहिर राज जी लौकिक रूप से ठाकुर परिवार से संबंधित है, ठक्कर भी कहा गया है। तो पिता का नाम केशव ठाकुर है और माता का नाम धनबाई है। मिहिर राज्य के अंदर आत्मा किसकी है? इंद्रावती जी के। और उनका जन्म हुआ 1675 में। पांच भाई हैं मिहिर राज्य के साथ मिला करके, ठीक है। उनमें से आध्यात्मिक दृष्टि से गोवर्धन जी सबसे बड़े हैं, आध्यात्मिक दृष्टि से। वैसे गोवर्धन जी तीसरे नंबर पर आते हैं। आध्यात्मिक दृष्टि से बड़े इसलिए कहा गया क्योंकि सबसे पहले श्री देवचंद्र जी के पास जा करके तारतम ज्ञान ग्रहण करने वाले गोवर्धन जी थे, इसलिए क्या कहा, भाई गोवर्धन कहा जासो पहले श्री देवचंद्र जी मिलाप। वरना उनसे बड़े और भी भाई हैं, सामल्या ठाकुर है, हरवंश ठाकुर है, उसके बाद आते हैं गोवर्धन जी, फिर आते हैं श्री श्री मिहिर राज जी और फिर हैं उद्धव जी। तो इस तरह से ये पांच भाई हैं। गोवर्धन जी के अंदर गुणवंती बाई की आत्मा थी और गोविंद जी भाई थे, वो भी मिहिर राज जी के भाई हैं, लेकिन वो चचेरे भाई हैं। अब क्या हुआ कि ये तो पूरा परिवार है और मिहिर राज जी का जो लौकिक परिवार है वो भी बहुत बड़ा है, जिनका वर्णन यहाँ पर पूरा किया गया है। बहुत सारे सदस्य हैं इसमें। इन सभी सदस्यों का नाम लेने के बाद में श्री लालदास जी ने कहा कि और साथ बहुत हैं, गांव शहर और और। अब इनके अलावा भी सुंदर साथ बहुत हैं, अलग अलग गांव में, अलग अलग शहर में। मैं थोड़े नाम लिखे, इन्हों कहे जाएंगे और ठौर। इतने सारे लोगों का नाम लिखा, उसके बाद श्री लालदास जी कह रहे कि मैंने तो कुछ ही लोगों का नाम लिखा है, बाकी लोगों का नाम आगे प्रसंग के हिसाब से वर्णन होता रहेगा। श्री जी जहाँ जहाँ भी जाएंगे, जहाँ जहाँ जागनी होती जाएगी, वहाँ वहाँ सुंदर साथ का नाम सामने आता जाएगा। अब दोनों स्वरूप के मिलाप होने से पहले एक प्रकरण दिया है श्री लालदास जी ने। उस प्रकरण का शीर्षक है कुरान पुराण की साक्षी, कि परब्रह्म इस संसार में आएंगे, दो अलग अलग तनों में बैठ करके लीला करेंगे। इस संदर्भ में दोनों पक्षों में साक्षी दी गई, क्योंकि जैसा कि मैंने पहले ही कहा परमात्मा तो सबके हैं। तो इसमें कतेब की साक्षी के विषय में कहा कि सिपारे बारहवें महीने पाने चौबीस में तफसीर के तीन सौ एक तुम देखियो तीन से। कुरान के बारहवें सिपारे में चौबीसवां पाना, और ये पेज नंबर आज के हिसाब से नहीं है, उस समय जिस ग्रंथ के आधार पर श्री लालदास जी ने बीतक में वर्णन किया उस ग्रंथ में चौबीसवें पन्ने में होगा। उस समय जो तफसीर, तफसीर मतलब टीका होगी, उसमें तीन सौ एक नंबर पृष्ठ में होगा। लेकिन आज उसी जगह पर ढूंढने जाएंगे तो हो सकता है ना मिले, क्योंकि फॉन्ट बदलते रहते हैं ना। लेकिन ये अलग बात है कि सिपारे बारहवें, बारहवें सिपारे में ये बात संकेत रूप में लिखा गया है कि श्री देवचंद्र जी के स्वरूप को परमात्मा ने नूर अर्थात तारतम का ज्ञान दिया, और ये लिखा कि ये जो ज्ञान है वो कब जाहिर होगा, तिनका विस्तार कयामतें होएगा बड़ा मजकूर। कयामत के समय में उस ज्ञान का विस्तार होगा। अब ये कयामत क्या है इसकी व्याख्या मैं अभी नहीं कर रहा हूँ, जब हम दिल्ली के प्रसंग में पहुँचेंगे आगे लगभग सात आठ दिन के बाद में, तो उस प्रसंग में हम कयामत के विषय में बात करेंगे। तो इस तरह से कते पक्ष में ये बात लिखी है। और भागवत के अंदर सुखदेव मुनि ने भी जो बातें लिखी है, कह रहे हैं कि सो बीतक श्री देवचंद्र जी, अच्छा कागद जो भागवत का ले आया सुखमुनि, इनका अर्थ ब्रह्म सृष्टि खोले जान अपनी। भागवत रूपी जो चिट्ठी लेकर के आए हैं, कल की चर्चा में भी हमने सुना था कि उनका अर्थ केवल ब्रह्म सृष्टि ही तारतम ज्ञान के आधार पर खोल सकते हैं, जो तारतम ज्ञान ऊपर की चौपाई के हिसाब से श्री देवचंद्र जी लेकर के आए हैं। और इसी तरह से एक और संदेश लेकर के आए मोहम्मद साहब, और उसमें भी श्री देवचंद्र जी की और श्री Prannath जी के स्वरूप की बीतक का संकेत किया और उसमें एक सौ बीस वर्ष का वर्णन किया और कहा कि एक सौ बीस वर्ष तक ये जो लीला होगी जागने की, उसमें लड़ाई होगी। किसके साथ लड़ाई होगी? दज्जाल के साथ। दज्जाल किसको कहते हैं? सिर्फ भाषा का फर्क है, जिसको Hindu धर्म ग्रंथों में विशेष रूप से भागवत इत्यादि ग्रंथों के अंदर कलियुग कहा है, अज्ञानता कहा है या माया कहा है। पुल्लिंग में जहाँ वर्णन होगा तो वहाँ कलियुग या अज्ञानता कहेंगे, और स्त्रीलिंग में वर्णन होगा तो माया कहेंगे। इसी तरह से उसको कते परंपरा में दज्जाल कहा गया है। तो उसके साथ में लड़ाई कैसे होगी उसके विषय में पूरा वर्णन किया है। और आगे कह रहे हैं कि विरोध सारी विश्व का भागत इन बीतक सबको पहचान हो वहीं पहुँचे कदमों हक।
कि इस ज्ञान के द्वारा, इन सभी प्रमाणों के द्वारा, क्योंकि विरोध समाप्त करना है तो किससे समाप्त हो सकता है? ज्ञान की पहचान से। और पहचान कैसे होगा? प्रमाणों से। तो ये जो सब प्रमाण दिए गए हैं धर्म ग्रंथों के, इसके आधार पर समस्त संसार का विरोध समाप्त होगा। इस तरह से ये प्रकरण में कतेब पक्ष की और Hindu धर्म ग्रंथों की साक्षी दी गई है। और अगला जो प्रकरण है उस प्रकरण का शीर्षक है दोनों स्वरूपों का मिलाप, कि मिहिर राज जी और श्री देवचंद्र जी का मिलाप कैसे हुआ, जन्म कब हुआ पता चला, माता पिता कौन है वो भी पता चला, लेकिन दोनों आपस में मिले कैसे, भूमिका कैसे बधी, क्योंकि बिना किसी कारण के तो मिलते नहीं है। आप यहाँ पर चर्चा सुनने आए हैं तो कोई ना कोई तो कारज कारण होगा ना। कुछ सुंदर साथ पहले से ही तारतम्य ज्ञान लिए होंगे तो उस तारतम्य ज्ञान ग्रहण करने की भी भूमिका होगी। कुछ लोग हो सकता है कि यहाँ से जो अनाउंसमेंट होता है उसको सुन करके यहाँ पहुँचे होंगे। कुछ लोग ऐसे होंगे कि यहाँ से जो चर्चा सुन करके गए होंगे उन्होंने कहा होगा कि देखो श्री Prannath ज्ञानपीठ सरसावा में इस तरह से आध्यात्मिक चर्चा हो रही है, परब्रह्म के स्वरूप की पहचान दिलाई जा रही है, तो कुछ ऐसे आए होंगे, है ना। तो बहुत सारे कारज कारण होते हैं। तो इस प्रकरण में वो संदर्भ बताया गया, वो भूमिका बताई गई है कि दोनों का मिलाप कैसे हुआ। और कहा कि श्री देवचंद्र जी के अमल में, मतलब उनके समय में, सुंदर साथ को उनके हृदय में बहुत अधिक आनंद हो, हुआ। क्यों? तिनकी चर्चा सुनते मावत नहीं उमंग। देवचंद्र जी की चर्चा चर्चा सुनते सुनते उनके हृदय में उमंग समाता नहीं है, इतना अधिक आनंद आता है। और अब यहाँ पर भी पुनः कहा, गांगजी भाई से वही उत्सव रसोई नित, प्रतिदिन रसोई की सेवा करते हैं। नई नई भातों से वही हुआ अंग में उमंग इत। अब गांगजी भाई के मन में भी उमंग है सेवा करने का। मन में अगर उत्साह न हो तो सेवा नहीं कर सकते हम, किसी दूसरे के दबाव में सेवा नहीं कर सकते। काम कर सकते हैं, औपचारिकता निभा सकते हैं। मान लीजिए मन में भाव नहीं है, लेकिन मान लीजिए कि स्वामी जी ने कहा कि सुंदर साथ जी ये थोड़ा सा काम है, ये आप कर दीजिए। अब मना नहीं कर सकते, कर तो लेंगे, लेकिन उसको सेवा नहीं कहेंगे, वो तो औपचारिकता हुई। और परमात्मा आप क्या कर रहे हैं उसको नहीं देखता है, वो आपके हृदय में जो भाव है उसको देखता है। दुनिया के लोग रिजल्ट देखते हैं और परमात्मा देखता है एफर्ट, मतलब प्रयास। क्योंकि रिजल्ट तो, परिणाम तो बाहर की आंखों से देखा जा सकता है ना, परिणाम तो कुछ भी हो सकता है। जैसे एक उदाहरण के लिए, एक महात्मा जी चर्चा कर रहे थे सेवा के विषय में, दान के विषय में बता रहे थे। तो एक बहुत बड़ा सेठ था, उद्यमी था, बिजनेसमैन। वो आए और आ करके पाँच लाख रुपए एक थैले में भर करके दिए। तो वो जो साधु थे उन्होंने अपने शिष्य को ऐसे थैला करके कहा कि रखो ये। उसके थोड़ी देर के बाद ही एक बुजुर्ग महिला आई, स्त्री आई। उसके पास पाँच रुपए का सिक्का था। उसने उस साधु को दिया कि महाराज जी मेरे पास तो कुछ नहीं है, मेरे तरफ से ये ले लीजिए। उन्होंने उस सिक्के को लिया, आंख बंद करके ऐसे दिल से लगाया और उसको अपने जेब में रख लिया सम्मान के साथ में। अब उस सेठ को बुरा लगा कि मैंने पाँच लाख दिए, वो उन्होंने अपने शीशे को ऐसे पकड़ा दिया रैंडमली कि जैसे कुछ हो ही नहीं, जैसे मैंने सौ रुपये दे दिया हो, और ये पाँच रुपये का सिक्का वो इस तरह से सिर से लगा रहे हैं कि ये कोई पचास लाख हो, पाँच करोड़ हो। तो उन्होंने थोड़ी शिष्टाचार रखी और बाद में जब सत्संग समाप्त हुआ तो पूछ लिया कि आपने जो मेरे द्वारा दिए गए धन को तो ऐसे अपने शिष्य को पकड़ा दिया और ये जो पाँच रुपया है उसको अपने हृदय से आपने लगा लिया, इसके पीछे कारण क्या है? तो उन महात्मा जी ने कहा कि देखिए, आप करोड़पति व्यक्ति हैं, आपके लिए ये पाँच लाख रुपए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, आपने दे दिया। अच्छा, दुनिया के लोग जो सभा में बैठे थे उनको इस चीज़ की पहचान नहीं होती, तो उनके लिए तो क्या था कि सेठ ने इतनी बड़ी सेवा कर दी। लेकिन वो महात्मा इस बात को समझ रहे हैं कि इनके पास है तब दे रहे हैं। लेकिन वो उन्होंने कहा महात्मा जी ने कि ये जो माता है उस माता के पास पैसा था ही नहीं, और ये पाँच रुपया भी पता नहीं कब से बचा करके रखा होगा और वो ला करके मुझे दिया। इसका मतलब क्या है, उसने तो अपना सर्वस्व दिया है। तो कितना दिया है वो मायने नहीं रखता, हृदय में क्या भाव है वो मायने रखता है। इसीलिए मैं हमेशा सुंदर साथ से कहा करता हूँ, कभी-कभी क्या होता है कि मैं ये दिखाने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ कि मैं अच्छा हूँ, लेकिन मैं सभी सुंदर साथ को ये कहता हूँ कि सुंदर साथ जी, ये ज़रूरी नहीं है कि कोई लाखों की सेवा करे, भावना सेवा की होनी चाहिए। कुछ सुंदर साथ आर्थिक रूप से इतने सक्षम नहीं होते, तो उनको ना सेवा देते हुए शर्म आती है कि जहां लोग हजारों सेवा दे रहे हैं वहां पर मैं ये सौ रुपये पचास रुपये में कैसे दे दूं। लेकिन अब हृदय में भाव है तो दे दे देते हैं। अब इतना तो राज्य की कृपा से पता चल जाता है कि कौन भाव से दे रहा है न होते हुए भी, क्योंकि हम जिस जगह पर जाते हैं हमें पता है कि कौन किस प्रकार का व्यवसाय करता है। कई सुंदर साथ ऐसे किसान परिवार से हैं जो जितना कमाते हैं, जितना अनाज उगाते हैं उतना ही खा पाते हैं, अलग से खरीद करके खाने की उनकी हैसियत नहीं होती। लेकिन उससे भी बहुत सारे सुंदर साथ ऐसे हैं जो थोड़ा कम खा करके भी सेवा के लिए अनाज पहुंचाते हैं। अभी कुछ समय पहले मैं एक जगह पर गया हुआ था, मैं नाम नहीं बताना चाहूँगा। वहाँ पर कुछ सुंदर साथ सेवा इकट्ठा कर रहे थे, क्योंकि ऐसा नहीं कि दुनिया में बुरे ही लोग हैं, ऐसा नहीं है। अगर सिर्फ नकारात्मकता होती तो दुनिया चलती ही नहीं। बहुत सारे अच्छे लोग भी हैं जिनके हृदय में सेवा की भावना है, और वैसी सेवा भावना हमें सीखनी चाहिए, इसलिए मैं ये वर्णन कर रहा हूँ। ज़्यादा दिन भी नहीं हुआ, लगभग एक महीने के, अभी पिछले महीने की बात है। तो मैं उस जगह पर पहुँचा हुआ था, गया हुआ था, तो वहाँ कुछ सुंदर साथ श्री Prannath ज्ञानपीठ के लिए गेहूँ इकट्ठा करने के लिए गए होंगे। तो उन सुंदर साथ ने अपनी समझ से अलग-अलग घरों में जा कर के कहा कि इस तरह से आश्रम में गेहूं भिजवाना है तो आप दीजिए। और एक घर ऐसा था जिसके विषय में सब सुंदर साथ को पता था कि इनकी आर्थिक स्थिति इतनी अच्छी नहीं है और इनके पास खेत भी ज़्यादा नहीं है और ज़्यादा अनाज भी नहीं हुआ होगा इस साल, तो हम मांगने नहीं जाएंगे। वो सुंदर साथ की अपनी समझ थी, अपने जगह पर वो बिल्कुल ठीक थे। लेकिन जब उस व्यक्ति को पता चला कि ये मेरे यहाँ मांगने क्यों नहीं आए, तो वो नाराज़ हुए। जा कर के सुंदर साथ से कहने लगे कि आपने मेरे घर से अनाज क्यों नहीं लिया? तो उन्होंने जवाब दिया कि हमें लगा कि शायद आप, आपके पास ज़मीन कम है तो आपके पास अनाज कम होगा, इसलिए आपकी स्थिति को देखते हुए हम आपके पास मांगने के लिए नहीं आए। तो कहते हैं कि नहीं, ये सोचना आपका काम नहीं है। जैसे दूसरे सब लोग सेवा कर रहे हैं, मेरे मन में भी भाव है, मैं ज़्यादा नहीं दे सकता तो मेरे तरफ से पाँच किलो ले लीजिए, लेकिन ज़रूर लीजिए, मेरी सेवा भी ज्ञानपीठ पहुंचनी चाहिए। ऐसी जो सेवा भावना है वो राज्य तक पहुंचती है। इसका मतलब ये नहीं कि जो ज़्यादा दे रहे वो नहीं पहुंचेगी। मेरा कहने का मतलब ये है कि जितना भी दें लेकिन भाव से दें। तो मैं वर्णन कर रहा था कि जितने सुंदर साथ है ना, जो सुंदर साथ दस बीस पचास रुपए देते हैं, कई बार क्या होता है कि हम जैसे कार्यक्रम के लिए जाते हैं तो कुछ सुंदर साथ लिफाफे में सेवा भर के देते हैं अपनी अवस्था के हिसाब से, तो हम लाते हैं और कार्यालय में जैसे जमा करते हैं, जो भी परिस्थिति होती है। लेकिन मैं देखता हूँ कि जो ये सुंदर साथ इनके पास ज़्यादा है इस वजह से नहीं दे रहे हैं, इनके पास नहीं है फिर भी बचा करके 10 20 50 रुपए दिया है, ये 100 रुपए दिया है, मैं उस 10 20 50 रुपए को अपने पर्स में रख लेता हूँ कि मुझे लगता है कि इसके पीछे ये जो भाव है, ये जो पवित्र भावना है, ये हम हर जगह पर इसको प्राप्त नहीं कर सकते। तो मुझे लगता है कि ये जो भाव है वो अनमोल संपदा है। सोचे कि मैं एक सामान्य सा तुच्छ सा व्यक्ति हूँ, मुझे इतनी समझ यदि हो सकती है तो परमात्मा वो तो एक एक पल के विषय में जानता है। वो इस तरह से परिणाम को नहीं देखता है, वो देखता है भाव को। इसीलिए गांगजी भाई जी जो भाव से सेवा कर रहे हैं तो <coughs> उस सेवा को राज जी देखते हैं और आगे कह रहे हैं कोई नया जो आवही, यहाँ फिर से वर्णन आया कि कोई नया जो आवही बीच इन निजधाम। सुंदर साथ के जमात में जो शामिल होता है कोई नया व्यक्ति, तो श्री देवचंद्र जी सुख पावही सो केता कहो इस ठाम। फिर से पता चल रहा है कि देवचंद्र जी को खुशी कब होती थी, सुख कब होता था, जब कोई नया व्यक्ति आता है। और इसके पीछे कारण क्या है, कहते हैं इन भोम में देखिया साथ धनी श्रीधाम। कि इस जागनी के ब्रह्मांड में सुंदर साथ के हृदय में कौन है? धाम धनी श्री राज्य विराजमान है। सुंदर साथ भी राज्य के अंग है और इनको राज्य ने ही यहाँ पर भेजा है और मुझे इन्हें जगाने की जिम्मेदारी दी गई है। जिस दिन हमारे अंदर भी, जब सबके अंदर ये भावना होगी कि सुंदर साथ के हृदय में राज्य विराजमान है और वो सिर्फ दूसरे सुंदर साथ के लिए नहीं, अपने लिए भी, तो समाज से सभी प्रकार की कुरीतियों का समाधान हो जाएगा। कैसे? कि जब हमने ये माना कि हमारे हृदय में राज्य विराजमान है, चौपाई तो कहते हैं अर्श तुम्हारा मेरा दिल है, तुम आए करो आराम। इसका मतलब क्या है कि हे धामधनी, मेरा जो धाम है वो आपका अर्श है, आपका धाम है, मेरा हृदय आपका धाम है, ऐसा हमने कहा। यदि सच में हम इस चीज़ को मानते हैं तो हम कभी भी विकार का चिंतन नहीं करेंगे, बुराई का चिंतन नहीं करेंगे। क्योंकि जब कोई सामान्य व्यक्ति को हम अपने घर में बुलाना होता है, आमंत्रित करना होता है, तो घर की सफाई करते हैं कि नहीं? तो जिस हृदय को हम परमात्मा का धाम कह रहे हैं उसमें विकारों का चिंतन हम कैसे कर सकते हैं? एक बार एक माता थी, उनके घर में एक साधु आए भिक्षा लेने के लिए। तो साधुओं का ये नियम होता था, आज के साधु की तरह नहीं, पहले साधुओं का ये नियम होता था कि कुछ उपदेश देते थे, उसके बाद ही भिक्षा ग्रहण करते थे। तो माता ने पूछा कि महात्मा जी आप ये बताइए कि मैं सत्संग में भी जाती हूँ, दान इत्यादि भी करती हूँ, मंदिरों में सेवा भी करती हूँ, परिक्रमा लगाती हूँ, समय समय पर व्रत जिसको उपवास कहते हैं ना, वो उपवास भी रखती हूँ, इसके बावजूद भी मुझे परमात्मा का अनुभव नहीं मिला है। कृपया मुझे कुछ ऐसा उपदेश दीजिए जिससे कि मैं उसके अनुभव को प्राप्त कर सकूँ, उसके आनंद को प्राप्त कर सकूँ। तो महात्मा जी ने मामला समझ लिया और कहा कि ठीक है, मैं कल आऊँगा तो तभी ग्रहण करूँगा, तुमसे भिक्षा भी कल ही लूँगा और उपदेश भी कल ही दूंगा। अब अगले दिन माता जी तैयार हैं कि महात्मा जी आएंगे, तो उन्होंने खीर तैयार किया महात्मा जी को देने के लिए भिक्षा में। महात्मा जी पहुँचे तो उनके हाथ में एक वो कमंडलू थी, कमंडलू दिया माता जी को और कहा कि इसमें खीर भर दो, उसके बाद उपदेश दूंगा। वो खीर भरने के लिए माता ने कमंडल हाथ में लिया तो लगा कुछ भारी भारी सा है, खाली कमंडल तो इतना भारी नहीं होता है। तो अंदर गई, खोल करके देखा तो उसमें गोबर मिट्टी वगैरह पड़ा हुआ था। तो उन्होंने सोचा पता नहीं कैसे महात्मा है, अजीब है, कमंडल में गोबर डाल के कौन रखता है। ऐसा सोच करके उन्होंने उस कमंडल को बहुत अच्छे से धोया, बार बार धोया ताकि गोबर की गंध ना आए, बदबू ना आए। उसके बाद में उस पात्र में खीर को डाला, ढक्कन बंद किया और महात्मा जी को वापस लौटा दिया। महात्मा जी ने वो कमंडल लिया और वापस चल दिया, कोई उपदेश नहीं दिया। तो माता ने कहा कि महात्मा जी आपने तो कहा था उपदेश देंगे, उपदेश तो देते चलिए। तो कहते हैं यही था मेरा उपदेश। तो माता ने कहा मैं कुछ समझी नहीं। तो महात्मा जी ने कहा कि एक खीर जैसे सामान्य चीज़ को रखने के लिए आप पात्र को साफ कर रहे हैं, तो जिस हृदय रूपी पात्र में आप परमात्मा को रखना चाहते हैं उस पात्र को साफ रखिए, अनुभव अपने आप ही हो जाएगा। तो ये जो प्रसंग है कि सुंदर साथ के हृदय में राज्य विराजमान है, ऐसा हम अपने ऊपर भी लेकर के चलेंगे कि हम चाहे लोहे की सात दीवार के अंदर बैठ कर के भी बुराई का चिंतन करेंगे, किसी का अनिष्ट चिंतन करेंगे, तो राज्य देख रहे हैं, क्योंकि वो हमारे प्राण नली से भी निकट है।
जब हम इतनी बात अपने लिए लागू करेंगे तो हम कभी विकार का चिंतन नहीं करेंगे। और किसी महापुरुष ने कहा ना कि आप बदलो तो युग बदलेगा। सभी सुंदर साथी भावना लेंगे तो अपना सुधार करेंगे, और जब दूसरे के हृदय में राजी हैं ऐसा भाव लेंगे तो सुंदर साथ से भी कभी घृणा नहीं करेंगे। सोचे कि अपने हृदय में विकार नहीं है, दूसरों के प्रति घृणा नहीं है, ये चीज़ सबके अंदर आ गई तो हो गया सुधार। इसके अलावा और क्या करने की ज़रूरत है। तो अब श्री देवचंद्र जी यही देख रहे हैं कि सुंदर साथ के हृदय में धाम धनी है और इनको मुझे क्या करना है, देव धाम न्यामत। न्यामत मतलब होता है खजाना। खजाना कौन सा यहाँ पर? परम धाम के ज्ञान का, तारतम ज्ञान का खजाना देना है। और क्या कह रहे हैं, एक कौन भातों सुख पावही सोई करो में इत। कि मुझे क्या काम करना है, जो काम करने से सुंदर साथ को सुख मिले, सुंदर साथ को खुशी हो, मुझे वही काम करना है। और वो काम क्या है, माया से निकालने का। क्योंकि लोग कब तक दुखी हैं? जब तक माया में है। क्योंकि माया, वाणी कहती है माया तो दुख निधान जी, माया दुखदायिनी है। क्षणिक सुख इसमें है, क्षणिक सुख का जरिया भी बहुत है, लेकिन उस क्षणिक सुख को पाने के लिए भी पहले दुखी होना पड़ता है। और वो दुखी आप हैं, दुखी हैं इस वजह से संसार का जो क्षणिक सुख है वो आपको सुखदायी लग रहा है। और मैं बार-बार ये उदाहरण देता हूँ कि भोजन में हम सुख समझते हैं और अच्छे-अच्छे व्यंजनों में, उसके लिए भी पहले भूख रूपी दुख से गुजरना पड़ता है। अगर भूख का दुख आपको ना हो तो भोजन का सुख आपको मिलेगा ही नहीं। आप अच्छा अच्छा व्यंजन खरीद के लाइए, भूख ना हो तो भोजन का सुख आप नहीं ले पाएंगे। आप महंगे महंगे गद्दे बिस्तर लेकर के आए, पलंग लेकर के आए, उसमें नरम से नरम मखमली गद्दा बिछाएं, लेकिन अगर निद्रा रूपी दुख ना हो, थकान रूपी दुख ना हो, तो निद्रा का सुख आप सोने का सुख नहीं ले सकते। तो माया में दुख ही दुख है। सुख पाने के लिए भी दुखी होना पड़ता है, वही सुख थोड़ा ज़्यादा हो तब भी दुखी होना पड़ता है। अच्छा, मखमली गद्दा है, उस गद्दे में लेटने पर आपको आठ घंटे तक सुख मिल सकता है, लेकिन आपको कह दिया जाए कि तुम इस गद्दे से अगर उठे तो फांसी मिलेगी। थोड़ी देर के बाद में क्या होगा, दस घंटे के बाद, बारह घंटे के बाद में शरीर टूटने लगता है।
अब लगता है कि नहीं अब उठना चाहिए, लेकिन अब फांसी का डर है। और आपको कह दिया जाए कि पंद्रह बीस घंटे तक आपको उठना ही नहीं, तब क्या होगा कि जैसे आप लेटे हैं, अगर एक करवट में लेटे रहे तो शरीर शून्य पड़ जाएगा, करवट बदल बदल करके भी मांसपेशियों में दर्द शुरू होगा। ठीक है, भोजन का सुख है, आप मान लीजिए कि समोसे समोसे खाना आपको अच्छा लगता है, तीन समोसे खाए आपका पेट भर गया, आपको बंदूक सिर के सामने रख करके कह दिया जाए कि नहीं छः खाना है तुम्हें, अब अब समोसा सुखदाई है कि दुखदाई है? तो जो सुखी सुख जिसको हम समझ रहे हैं वास्तव में वो भी थोड़ा सा ज़्यादा मिले तो दुखी हो लग, लगने लगता है। जो मिठाई खाने में हम सुख समझते हैं, थोड़ी मात्रा से ज़्यादा खा लें कुछ दिनों तक तो हम डायबिटीज़ के पेशेंट बन जाते हैं। तो यहाँ पर दुख ही दुख है। अब सुंदर साथ को सुख देना है तो माया से मुक्त करना, जन्म मृत्यु के चक्र से मुक्त करना, यही एकमात्र अखंड सुख देने का उपाय है। और सुख देने वाले कौन हैं? सुबह की सेवा पूजा की आरती की पहली चौपाई याद है? सुख को निधान जय जय, सुख को निधान। सुंदर साथ को याद नहीं, मुझे लगता है कि ध्यान भी नहीं करते, सेवा पूजा भी नहीं करते, दोनों में से कुछ करें, ठीक है। अगर ध्यान करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप आधी अधूरी बात समझ करके ध्यान भी ना करें और ये कहें कि सेवा पूजा तो कर्म कांड है, तो आप तो ना इधर के रहे ना उधर के रहे। तो सेवा पूजा की जो सुबह की आरती की चौपाई है जिसमें राज्य को कहा गया सुख के निधान है, तो सुंदर साथ को सुख देना है तो राज्य तक पहुंचा दीजिए, राज्य की पहचान दीजिए, यही सुंदर साथ को सुख देने का उपाय है। अब श्री देवचंद्र जी कह रहे हैं, ए पड़े माया मिने होए गए परवश। ब्रह्म सृष्टियाँ माया में आई है सुंदर साथ, और माया के वशीभूत, परवश मतलब पर के वश में, दूसरे के वश में होना, माया के वशीभूत हो गए हैं। अब इनको समझाने का काम करना है। मैं बाहर निकसों ढूंढ के काड़ों साथ। अब मैं तो चाहता हूं कि बाहर निकलूं मैं, और सुंदर साथ को ढूंढ ढूंढ करके माया से बाहर निकालूं, लेकिन राज्य ने क्या कहा कि कहा मैं भेजूं तमाम, मैं तुम्हारे पास भेजूंगा, तुम्हें जाने की ज़रूरत नहीं है। तो देवचंद्र जी अब एक स्थान में रह करके चर्चा सुना रहे हैं, और अब चर्चा के क्रम में अब प्रसंग बता रहे हैं कि अजबाई भतीजी मेघबाई की रहे गांग जी के घर में। मेघबाई जी की भतीजी का नाम है अजबाई, जो कि गांगजी भाई के घर में रहती थी, और उनका विवाह हुआ था श्याम जी के साथ में। और मेघबाई जी कौन थी? हरवंश जी की पत्नी। हरवंश जी कौन है? मिहिर राज जी के भाई। संबंध जुड़ रहा है ना। मिहिर राज जी के भाई हरवंश जी की जो पत्नी है वो है मेघबाई, और उनकी जो भतीजी है उनका नाम है अजबाई। अजबाई रहते हैं गांगजी भाई के घर में। तो देवचंद्र जी चर्चा कहाँ करते हैं? गांगजी भाई जी के घर में, ठीक है। तो गांगजी भाई के घर में चर्चा होती है, वो कौन सुनती हैं? अजबाई जी, जिनका विवाह हुआ था श्याम जी के साथ में। और चर्चा जो अलौकिक चर्चा होती है, आते हैं, सुनते हैं और अपनी बुआ से, मतलब मेघबाई जी से आकर के वर्णन करती हैं कि देखें गांगजी के घर में राज की मेहरबानगी आई, कि गांगजी भाई के घर में राज जी की मेहर हो रही है, कृपा हो रही है। कैसी कृपा हो रही है? कहते हैं राज नित देवे दीदार, आरोग्य बेर तीन। राज जी प्रतिदिन दर्शन देते हैं, तीनों वक्त दर्शन देकर के भोजन करते हैं। ये आड़ी का लीला हो रही है, चमत्कारी लीला हो रही है। और कह रहे हैं वस्ता मांगे आरोगते आज क्यों फीकी खारी किन। और यही नहीं, भोजन जब ग्रहण करते हैं तो कभी नमक ज़्यादा हो कम हो तब भी कहते हैं कि आज नमक कम क्यों है, नमक ज़्यादा क्यों है। इस तरह से वो भोग भी ग्रहण करते हैं, मिठाई लेते हैं। और जब श्री देवचंद्र जी जमुना जी का वर्णन करते हैं तो जमुना जी प्रवाहित होते हुए दिखाई पड़ती है। और एक दिन तो एक सुंदर साथ को भोजन बनाते हुए कसेड़ी होती है ना, कसेड़ी मतलब कढ़ाई की तरह एक बर्तन होता है, उसका हत्था टूट गया जाता है तो उसकी वजह से सुंदर साथ का हाथ जल जाता है। तो श्री राज जी ने एक सोने की कसेड़ी भी दी थी, सोने का बर्तन भी दिया था। कभी कुछ देते हैं, कभी कुछ देते हैं, इस तरह से आड़ी का लीला यहाँ पर हो रही है। इस तरह की बातें अजबाई जी करती हैं मिहिर राज जी के घर में जाकर के मेघबाई जी के सामने। अब मेघबाई जी ने गोवर्धन जी को, गोवर्धन जी हैं मेघबाई जी के देवर, मिहिर राज जी भी देवर हैं, तो मिहिर राज जी से बड़े हैं गोवर्धन जी। अब मिहिर राज जी तो अभी उम्र ज़्यादा नहीं है, बारह वर्ष की उम्र है, तो उन्हें इतनी समझ तो नहीं होगी, ऐसा सोच करके मेघबाई जी ने गोवर्धन जी को कहा कि आप जाइए और जा कर के खबर लेकर के आइए, सूचना लेकर के, जानकारी लेकर के आइए कि वहाँ पर क्या है। अब गोवर्धन जी ने बात सुनी, बात सुन करके, क्योंकि अभी तो उनको पहचान नहीं है ना, तो गोवर्धन जी ने कहा कि तुम चले जाओ, ऐसा कह करके उन्होंने अपनी पत्नी पद्मा, पद्मा जी को भेजा कि तुम जा करके देख करके आओ कि क्या सच है। पद्मा जी गई, जा करके देखा तो उन्होंने भी आकर के वही बात कही जो अजबाई जी ने कही थी कि हाँ ये बात तो सच है। अब गोवर्धन जी को लगा कि ये तो कुछ अलग बात लग रही है, ऐसी लीला तो कभी हमने सुनी नहीं। तो गोवर्धन जी गए, तब गोवर्धन गए जाए के लगे कदम, मैं शरण तुम्हारे आइया जगावने आतम, कि मैं आपके शरण में अपनी आत्मा जागृति के लिए आया हूँ, मेरी आत्मा को जागृत कीजिए। और ये सन कब है? संबत सोलह सौ सतासिया, एक कार्तिक में मजकूर, यहाँ से ती उदय भई उदय मूल अंकुर। विक्रम संवत सोलह सौ सतासी का समय है, कार्तिक का महीना है। मिहिर राज्य की उम्र के हिसाब से देखें तो बारह वर्ष और दो महीने के हुए हैं। अब गोवर्धन जी जाकर के जुड़े, जाकर के वो चर्चा सुनने लग गए और वो भी घर में आकर के बताने लगे कि ऐसा होता है वैसा होता है। अब इसी बीच एक और चमत्कारी लीला हुई, एक और आड़ी का लीला हुई, और वो क्या है कि देवचंद्र जी जब चर्चा कर रहे हैं तो पहले से और जो कथाकार होंगे वहाँ पर, उनके यहाँ के जो लोग जुड़े हुए थे वो भी देवचंद्र जी के पास आने लग गए, क्योंकि वो तो <coughs> जो वर्णन करते थे वो दिखा भी देते थे। तो पहले के जो कथाकार थे उनको ईर्ष्या होने लग गई कि हमारे शिष्यों की जमात कम हो रही है, जमात कम हो रही है, इसका मतलब हमारा चढ़ावा कम हो रहा है। तो उन्होंने वहाँ के कोतवाल से शिकायत कर दी कि एक घर है, वहाँ पे रात के समय में पुरुष और स्त्री एक साथ बैठते हैं। अब आज तो समानता का नारा दिया जाता है कि पुरुष और स्त्री एक समान है, लेकिन उस समय ऐसा नहीं था। उस समय पुरुष और स्त्री को एक साथ बैठने की अनुमति थी नहीं। तो कोतवाल ने क्या किया कि उस चुगलखोर की शिकायत पर दो सिपाहियों को भेज दिया और कहा कि जाओ पता करके आओ, कंफर्मेशन लेकर के आओ कि इस बात में कितनी सच्चाई है। तो वो जो चुगलखोर था शिकायत करने वाला, वो दो सैनिकों को लेकर के गया। दोनों सैनिकों को ले जा करके अब दूर से दिखा दिया कि वो जो सामने दीपक जल रहा है ना, वही घर है गांगजी भाई का, वही घर है, वहीं पर पुरुष और स्त्री एक साथ रात को बैठते हैं और पता नहीं ये लोग क्या करते हैं। इस तरह से उसने नकारात्मक भाव से शिकायत कर दी। अब उस दीपक को देख करके उस दीपक वाले घर की तरफ दोनों सिपाही बढ़ रहे हैं, लेकिन रात भर दौड़े, रात भर वो सिपाही चलते ही रहे, उस दीपक वाले घर तक वो पहुंच ही नहीं पाए। दोनों सिपाही अलग हो गए। अब सुबह जब उजाला हुआ तो एक सिपाही किसी एक जगह पर पहुंचा तो वहाँ पर सुबह के समय में जैसे पानी भरने के लिए स्त्रियाँ आती थी, तो वहाँ की स्त्री से पूछा कि ये कौन सा गांव है? तो कहने लगे कि ये तो मोहबड़ जी नाम के एक व्यक्ति हैं, उनका शहर है, उनका इलाका है। <coughs> अब उस सैनिक ने सोचा कि ये जो चोर था, वो जो चुगलखोर था, वो तो हमें मरवाने ही वाला था, क्योंकि किसी अनजान गांव में, क्योंकि लगभग लगभग बारह कोस की दूरी पर वो पहुंचा था, रात भर पैदल चल करके। अब किसी अनजान गांव में कोई व्यक्ति रात को पहुंचे तो मान लीजिए गांव वाले, गांव के लोग चोर समझ करके हमला कर देते तो क्या होता। ऐसा भाव आया उस व्यक्ति, उस सिपाही को। और जो दूसरा सिपाही था वो जब सुबह देखता है, थोड़ा उजाला होता है, तब देखता है कि वो तो एक कुएं के चारों तरफ घूम रहा था। कुएं के चारों तरफ घूमता ही रहा, लेकिन गनीमत ये थी कि वो गिरा नहीं। अब वो जो बारह कोस चल करके गया था उसको वापस बारह कोस चल करके आना पड़ा। अपने गांव पहुंचा, अब क्योंकि रात भर चला है, वापस आया तो दिन भर पैदल चला। शाम के समय में अपने सिपाही मित्र से मिला और दोनों ने अपनी अपनी आप बीती बताई। अब दोनों इतना ज़्यादा गुस्सा हो गए, नाराज़ होकर के जा कर के कोतवाल से कहने लग गए कि उस चुगलखोर ने तो हमें मरवाने की साजिश रची थी, क्योंकि मेरे साथ ऐसा हुआ कि मैं बारह कोस दूर पहुंच गया मोहबड़ जी के गांव में, और दूसरे ने कहा कि मैं तो एक कुएं के चारों तरफ परिक्रमा करता रहा। कहने लगे कि अगर वो चुगलखोर मिला ना, सबसे पहले हम उसकी गर्दन काटेंगे। इस तरह से वो अपना क्रोध जताने लग गए। अब राज्य की कृपा से ये ऐसी चमत्कारी लीला थी कि सुंदर साथ की रक्षा हुई, अन्यथा अगर ऐसा नहीं हुआ होता तो सैनिक आते देखते कि पुरुष और स्त्री एक जगह पर बैठ करके चर्चा सुन रहे हैं, कोई गलत तो नहीं था, अध्यात्म की चर्चा सुन रहे हैं। लेकिन उस समय में, आज से लगभग साढ़े तीन सौ वर्ष पहले, इस तरह से पुरुष और स्त्री को इकट्ठा बैठने की अनुमति नहीं थी। प्राचीन समय में ऐसा नहीं था। प्राचीन काल में आप उपनिषद खोल करके देख लीजिए, आप Veda उठा करके देख लीजिए, हर जगह पर स्त्री और पुरुष को समानता का दर्जा दिया है। और मनुस्मृति तो यहाँ तक कहती है कि यत्र नर्यास्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता। उपनिषदों में ये वर्णन आता है कि गार्गी, मैत्रेयी, ऐसी बहुत सी विदुषियाँ हुई हैं। शंकराचार्य जी के समय तक भी, शंकराचार्य जी जब शास्त्रार्थ के लिए पहुँचे मंडन मिश्र के पास, शंकराचार्य जी और मंडन मिश्र का शास्त्रार्थ बहुत ही प्रसिद्ध है।
तो उस शास्त्रार्थ का निर्णय किसी विद्वान ने, किसी अलग से पुरुष विद्वान ने नहीं किया था। मंडन मिश्र की पत्नी, उनको भारती के नाम से जाना जाता है, कुछ लोग उमा भारती के नाम से जानते हैं, तो उन्होंने निर्णय दिया था। सोचिए वो स्वयं कितनी विदुषी रही होंगी कि शंकराचार्य जी जैसे विद्वान के साथ हुए शास्त्रार्थ में वो निर्णायिका के पद पर हैं। तो प्राचीन समय में स्त्री और पुरुष में भेदभाव नहीं था, गुरुकुलों में स्त्रियां भी जाती थी। हाँ, नीति की दृष्टि से अलग-अलग गुरुकुल हुआ करते थे, लेकिन शिक्षा का अधिकार सबका था। शास्त्रार्थ में कोई भी भाग ले सकता था। लेकिन मध्यकाल में जब वाम मार्ग का प्रचार शुरू हो गया, वाम मार्ग के जो पंडित थे तथाकथित, उन पंडितों ने सोचा कि, क्योंकि सामान्य रूप में क्या कहा जाता है कि यदि एक पुरुष शिक्षित होता है तो केवल वो पुरुष ही शिक्षित होता है, लेकिन अगर एक स्त्री शिक्षित होती है तो उसका पूरा परिवार शिक्षित होता है। क्योंकि पुरुष जो शिक्षित होगा वो क्या करेगा, ये ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि हमेशा यही चीज़ लागू होती है, लेकिन सामान्य रूप से देखा जाए तो पुरुष शिक्षा ग्रहण करेगा, उस शिक्षा के हिसाब से नौकरी करेगा, सुबह उठेगा, जॉब पे जाएगा, शाम को आएगा, कहेगा मैं थक गया हूँ, खाना खाएगा, सो जाएगा। घर पे कौन रहता है? घर पे रहती है वो स्त्री। अगर वो स्त्री शिक्षित है तो किसी भी बालक का, बालक की पहली गुरु उसकी माता होती है। माता उसको अक्षर का ज्ञान देती है, उसको सही और गलत के विषय में बताती है। तो इस बात को जान करके उस समय के जो स्वार्थी पंडित थे उन लोगों ने ये नियम बनाया मध्यकाल में वाम मार्ग के आधार पर। उन्होंने स्त्रियों को, शूद्रों को ज्ञान से वंचित रखा। Veda ओं में ऐसा विधान नहीं है कहीं पर, न उपनिषद में है, न स्मृति आदि में है। स्मृतियों में कुछ लोगों ने कुछ श्लोक जोड़ दिए, अन्यथा Veda में तो स्पष्ट रूप से परमात्मा की तरफ से ये कथन कहा गया है कि मैं, अर्थात Veda रूपी ज्ञान, ब्राह्मण के लिए, राज परिवार मतलब क्षत्रियों के लिए, वैश्यों के लिए, शूद्रों के लिए, और अगर उससे भी निम्न वर्ग का कोई मनुष्य है तो मैं उसके लिए भी हूँ और उन सब के कल्याण के लिए हूँ। ये Veda का मंत्र है। इसी तरह से गीता में श्री कृष्ण जी ने कथा कहा कि चतुर्वर्ण्य मया सृष्टम गुणः कर्म विभागस जन्मना जायते शूद्रो संस्कारा द्विज उच्यते। मेरी सृष्टि में चारों वर्ण गुण और कर्म के आधार पर है। जब कोई व्यक्ति पैदा होता है तो वो शूद्र ही पैदा होता है, जब ज्ञान लेता है तो उसको द्विज कहा जाता है। द्विज मतलब जिसका जन्म दो बार हुआ हो।
तो इस तरह से अब पंडितों ने स्त्रियों और शूद्रों को दोनों को ज्ञान के अधिकार से वंचित रखा और वही प्रक्रिया चलते चलते एक पीढ़ी दो पीढ़ी के बाद में तो जो अंध परंपरा भी होती है वो भी धर्म बन जाता है। कैसे? कि एक उदाहरण से मैं आपको समझाना चाहूँगा कि एक गांव में एक विधवा स्त्री रहा करती थी अपने बेटे के साथ में। तो उस घर में एक बिल्ली पाली हुई थी। बेटा बड़ा हुआ, शादी का दिन आया। अब शादी के दिन बारात चली गई। इधर अब जो माता है, जो स्त्री है, लड़के की दुल्ह दुल्हे की माता, अब उस बिल्ली के विषय में सोचा कि बिल्ली को अगर हम खुला रखेंगे तो जगह जगह पर मिठाइयों में मुंह मारती रहेगी, तो इससे अच्छा ये है कि इसको ना एक टोकरा होता है जालीदार, बांस का टोकरा बनता है ना गांव में, तो ऐसे टोकरे में बंद करके खाना उसी में दिया जाए। तो वो तो समझदारी वाली बात थी। तो उस माता ने ऐसा ही किया, बिल्ली को बंद कर दिया, सांस लेने की जगह तो होती ही है, अब अंदर खाना वगैरह डाल दिया। बिल्ली खाना खाई आराम से बैठी है। अब शाम के समय में बारात वापस आई, तो अब सभी लोग अपने अपने घर, सारा कार्यक्रम समाप्त करके लोग अपने घर चले गए। अगले दिन सुबह माता को अचानक याद आया कि अरे मैंने तो बिल्ली बंद करके रखी हुई है किसी कमरे में। तो उन्होंने अपने बहू को ही सोचा कि अब तो बहू आ गई है तो बहू को ही कहा जाए काम करने के लिए। तो माता ने क्या कहा, अब कहने के तरीके में थोड़ा फ़र्क पड़ा। माता ने कहा कि बेटी कल शादी थी इसलिए बिल्ली को टोकरे के नीचे बंद करके रख दिया था, तुम उसको खोल दो, छुड़ा दो। तो बहू ने कहा ठीक है। उसने बिल्ली को छुड़ा दिया, बिल्ली चली गई, वहाँ से भाग गई। अब लेकिन बहू के मन में क्या प्रभाव पड़ा कि अच्छा ये नियम होगा कि शादी के दिन बिल्ली को टोकरे में बंद करना पड़ता है। अब वो बड़ी हो गई, अब 25-30 साल के बाद में उसके बेटे की शादी थी, उस घर में बिल्ली भी नहीं थी, तो वो किसी दूसरे गांव में गई बिल्ली मांगने के लिए कि हमारे घर में शादी है, बिल्ली चाहिए। उसने ऐसा ही किया। अब अगले दिन अपनी बहू को कहा उसने। तो इस तरह से अब वो बहू क्या सोचेगी, वो भी इसी तरह से सोचेगी। तो उस घर में ये परंपरा चल पड़ी कि शादी के दिन बिल्ली को टोकरी में बंद करना है। तो जो परंपरा एक पीढ़ी दो पीढ़ी तक गलत तरीके से भी चलती है नासमझी के कारण, तो वो धर्म बन जाता है। तो इसी तरह से ये जो परंपरा थी स्त्रियों और शूद्रों के विषय में जो तथाकथित उस समय के पाखंडियों ने शुरू किया था, वही चीज़ परंपरा बनी। तो इस वजह से कोतवाल उस चुगलखोर की शिकायत को सुन रहा था, लेकिन राज्य की कृपा से सब सुंदर साथ की वहाँ पर रक्षा हुई। अब इधर क्योंकि ये जो चमत्कार है वो भी तो देख रहे हैं गोवर्धन जी, कि उनको पता चला है कि कोतवाल तक शिकायत तो पहुंची है, कहीं ना कहीं से पता चल जाता है, लेकिन कोई आ नहीं पाया। तो बात फैल गई कि इस, किस तरह से दो जो सैनिक हैं वो एक कुएं के चारों तरफ घूमता रहा और एक दूर कोई गांव में पहुंच गया था। तो ये सारी बातें आकर के गोवर्धन जी अपने घर में कहने लग गए कि आज ये आड़ी का लीला हुई, कल ये हुई, इस तरह से सारी बातें जब कर रहे हैं तो अब मिहिर राज जी भी इस बात को सुन रहे हैं। बारह वर्ष की अवस्था है उनकी। तो अब बाल मन में इन सब चीज़ों का और जल्दी प्रभाव पड़ता है कि ऐसा कैसे होगा, क्योंकि बच्चों का मन जिज्ञासु होता है, बच्चे पूछते रहते हैं ये क्या है, ऐसा क्यों है, ऐसा कैसे है। तो मिहिर राज जी के मन में भी ये जिज्ञासा हुई कि जो चीज़ मैं सुन रहा हूँ वो चीज़ मुझे देखनी है। तो गोवर्धन जी को कहा कि आप मुझे लेकर के चलिए जहाँ आप जा रहे हैं। गोवर्धन ने कहा कि ये बारह साल का बच्चा है, हल्ला मचाएगा वहाँ जा कर के सत्संग के बीच में सबको तंग करेगा, मैं लेकर के नहीं जाऊँगा। ऐसा सोच करके उन्होंने मना कर दिया, हाथ छुड़ा करके वो चले गए। अब क्या हुआ कि एक दो दिन के बाद फिर से मिहिर राज जी गोवर्धन जी के पीछे पीछे वो चले गए, रोते रोते भागते भागते गए। तो गांगजी भाई के घर के बाहर, द्वार के बाहर पहुंच करके उन्होंने मिहिर राज जी को कहा कि रुको, अगर तुम्हें अंदर जाना है तो मैं पहले जा कर के अनुमति लेकर के आता हूँ, उसके बाद तुम्हें लेकर के चलूँगा। गोवर्धन जी अंदर गए, मिहिर राज जी के विषय में बताया कि Satguru महाराज मेरा एक भाई है, अभी तो बारह साल का ही है, लेकिन यहाँ आने की ज़िद कर रहा है। मैंने सोचा कि छोटा है और अभी उसको ज़रूरत नहीं है तो मैं उसको अंदर लेकर के नहीं आया हूँ, लेकिन बाहर वो रो रहा है और अंदर आने की ज़िद कर रहा है, तो मैं क्या करूँ बताइए। तो श्री देवचंद्र जी ने क्या कहा, तब आज्ञा दई श्री देवचंद्र जी ने, ल्याओ बुलाए श्री मेहराज। मेहराज जी को बुला करके ले आइए, क्योंकि बाल वये वस्त आवत सो होए पूरन काज। बाल्य अवस्था में ही जो वस्तु दी जाती है वो ग्रहण कर लेता है, क्योंकि कहा जाता है कि बच्चे कच्ची मिट्टी के समान होते हैं, बाल्य अवस्था में ही आप जो संस्कार देंगे वो दृढ़ होते जाएंगे। कोई विरला ही ऐसा व्यक्ति होता है जो बचपन में गलत संस्कार मिलने के बाद बड़ा होकर के सही संस्कार में जाता है, अन्यथा बच्चों को बचपन में जैसे संस्कार दिए जाते हैं बच्चों का संस्कार वैसा ही बनता है। और प्रसंग चल ही रहा है तो मैं एक बात सबसे कहना चाहूँगा कि आजकल के जितने भी माता-पिता जो अभी-अभी माता-पिता बने होंगे, जिनके घर में दो तीन साल के बच्चे या फिर पाँच छः साल के बच्चे होंगे, उनके लिए मैं विशेष रूप से कहना चाहूँगा कि जो पेरेंटिंग है ना, पेरेंटिंग मतलब बच्चों को बड़ा करने की जो कला है, वो क्या है कि माता-पिता ये सोचते हैं कि मैं अपने बच्चे को वो सब कुछ देना चाहता हूँ जो मुझे नहीं मिला, और ऐसा लगभग लगभग सभी लोग सोचते होंगे। लेकिन नब्बे प्रतिशत स्थान में नब्बे प्रतिशत बच्चों पर इसका बुरा प्रभाव पड़ता है। कैसे? क्योंकि मनुष्य कठिनाइयों से ही आगे बढ़ता है। किसी पश्चिम के किसी विद्वान ने कहा कि tough time creates strong man, मतलब कठोर जो समय होता है वो मजबूत मनुष्य को तैयार करता है। Strong man creates easy time, जो कठोर मनुष्य होता है, जो कठोर बन जाता है, मजबूत बन जाता है, वो आसान समय ले आता है, मतलब सुखद समय ले आता है। फिर easy time creates a weak man, जो आसान समय होता है वो कमजोर मनुष्य को तैयार करता है। और weak man creates tough time, फिर जो कमजोर मनुष्य होता है फिर वो कठिनाइयां पैदा करता है, वो चक्र चलता है। तो पेरेंटिंग में भी यही है। होता क्या है विशेष रूप में कि मान लीजिए कि आज जो सुविधाएं हमारे पास नहीं है, मान लीजिए कि कोई पंद्रह या अठारह बीस साल का कोई लड़का है या कोई बहन है, उसके मन में क्या होता होगा कि हम तो जब तक कॉलेज नहीं पहुंचे थे तब तक हमें फ़ोन नहीं दिया जाता था और हमें फ़ोन चलाने की इच्छा होती थी, तो हम अपने बच्चे को ये सुविधा से वंचित नहीं रखेंगे। हम तो हवाई चप्पल पहन करके स्कूल जाया करते थे, दूसरा दूसरा जोड़ी चप्पल तब आता था हमारे घर में जब पहली जोड़ी फट जाती थी या गुम हो जाती थी। हम अपने बच्चों को ऐसी सुविधा देंगे कि बच्चे को कभी इस तरह की कमी महसूस ना हो, ऐसा हम सोचते हैं। लेकिन इससे क्या होता है, और ये मैं ऐसे नहीं कह रहा हूँ कि मतलब ये सुनी सुनाई बात है, ऐसा नहीं है।
बहुत सारे परिवार में मैंने ऐसा देखा है कि माता-पिता ऐसा सोचते हैं। मेरी कुछ बहनें हैं, एक बहन है, जब उनकी बच्ची मतलब मेरी भांजी हुई है ना, वो जब पाँच छः साल की थी तो उनकी सारी ज़िद वो पूरी करने पर तुली हुई थी। अब वो कहे कि मम्मी मुझे ये चाहिए, तो एक दो बार अगर मना करे तो वो बच्चे क्या करते हैं, पैर पटक पटक के रोते हैं ना, नहीं मम्मी करके, तो वो पूरा कर दे। तो बच्चे को क्या पता चलेगा कि ऐसे नहीं मिलेगा तो वैसे मिल जाएगा, तो वो तरीका सीख जाते हैं। अब मान लीजिए कि दो चार साल तक आपने ऐसी ज़िद पूरी की तो पूरे जीवन भर आपको वो ज़िद उठाती रहनी पड़ेगी। इसीलिए कभी ये ना सोचें कि हमें जो चीज़ नहीं मिला वो हम अपने बच्चे को देंगे। आपके बच्चों को ये पता होना चाहिए कि बुरा दौर क्या होता है, कठिनाइयाँ क्या होती है, समस्याएं क्या होती है। इस संदर्भ में एक बहुत अच्छा और सत्य घटना एक उदाहरण है। अंबानी का नाम तो किसने नहीं सुना होगा, मुकेश अंबानी जी का। अंबानी जी की बेटी फॉरेन में प-, पढ़ा करती थी, ठीक है। तो वहाँ पर क्या हुआ कि जैसे कभी-कभी होता है ना, अब मान लीजिए कि जिस यूनिवर्सिटी में अंबानी की बेटी पढ़ रही हो वहाँ तो फिर बड़े-बड़े अमीरजादे लोग पढ़ते होंगे। तो वहाँ जैसे होता है ना, पैसों की जो धौंस दी जाती है, हेकड़ी दिखाई जाती है, तो वहाँ जब बात हो रही थी तो उसने कहा, अंबानी जी की बेटी ने, कि मैं तो प्राइवेट जेट से इंडिया जाऊंगी छुट्टी में, जब भी वेकेशंस होंगे मेरे पिता जेट भेजेंगे प्राइवेट और मैं तो उसमें जाऊंगी, मैं तुम्हारी तरह थोड़ी हूँ कि मैं, अ, दूसरे की जो फ्लाइट है उसमें बिजनेस क्लास में यात्रा करूँ या ये करूँ वो करूँ। अब ये बात पता चल गई इधर अंबानी जी को, तो अंबा-, अंबानी जी ने साफ मना कर दिया कि तुम्हें लेने के लिए जेट नहीं आएगी और बिजनेस क्लास के लिए भी मैं पैसे नहीं दूंगा, तुम्हारे पास जो सेविंग्स हैं, पॉकेट मनी से बचा करके जो स-, सेविंग्स तुमने रखी है उसमें से टिकट करो और तुम्हें आना होगा। अब उसके पास उतने पैसे भी नहीं थे उनकी बेटी के पास में, क्योंकि अब उसको तो था कि बचाना क्या होता है, क्यों बचाना, क्योंकि वो तो बैठे बैठे दिन भर खर्च करते रहे, तभी पूरे जीवन में भी अपने पिता की संपत्ति नहीं उड़ा सकती। तो उसने कोई सेविंग नहीं की थी, तो उसके पास सिर्फ इतने ही पैसे थे कि वो इकोनॉमी क्लास की टिकट करके आ सके। और जब वो वापस आई, उसको रिसीव करने के लिए भी कोई नहीं गया। जब घर पहुंची तो घर पहुंच करके पिता से जब लड़ाई की तो पिता ने समझाया कि मैं चाहूँ तो तुम्हें लेने के लिए प्राइवेट जेट एक क्या दस भेज सकता हूँ, लेकिन तुम्हें पता होना चाहिए कि पैसे की कीमत क्या है। जो एक पैसे की कीमत नहीं जानता वो फिर लाख रुपए की भी कीमत क्या जानेगा।
तो इसीलिए जब भी बालकों को आप बड़ा कर रहे हो, अभी आपके घर में कोई छः साल का, आठ साल का, दस साल का बालक है, तो उसको इस तरह से बड़ा कीजिए कि उसको पता चले कि कठिनाइयाँ क्या होती है। मैं ये नहीं कह रहा कि उसको खाना मत दीजिए, दिन में एक ही बार खाना दीजिए, ऐसा नहीं है। भोजन, शिक्षा, उस पर खर्च करना आवश्यक है, लेकिन बच्चा ये कहे कि पापा मुझे ये वाला फ़ोन चाहिए, वो वाला फ़ोन चाहिए, ये वाला गेम चाहिए, और आजकल तो ऐसे ऐसे गेम है। मैंने, मैं एक ऐसे दोस्त को जानता हूँ जो जैसे गेम में मैंने तो खेला तो नहीं, लेकिन मैंने सुना है कि उसमें ना हथियार जो आ, क्या बोलते हैं, ऑनलाइन वाला जो हथियार है वो ख़रीदना पड़ता है, और उस व्यक्ति ने एक लाख रुपए का वो हथियार खरीदा है जो है भी नहीं, सिर्फ मोबाइल के लिए, गेम खेलने के लिए एक लाख रुपए उसने उसमें लगाए। सोचे कि बाकी पूरे गेम में कितना लगाया होगा, और सोचे कि आपके बच्चे अगर ऐसे बने तो। और आज के समय में विशेष रूप से न्यूज़पेपर में आपने देखा होगा, टेलीविज़न में आपने देखा होगा कि कोई बच्चा कोई पबजी नाम का गेम खेल रहा था और गेम खेलते खेलते उसके पिता ने टोक दिया तो अपने पिता को उसने गोली मार दी। कोई व्यक्ति उस वही गेम खेल रहा था, माता ने मना किया तो उसने माता के सिर पर कुल्हाड़ी मार दिया और फिर अगले दो दिन तक उसने किसी को बताया भी नहीं। उसका पिता आर्मी में था अरुणाचल प्रदेश में, दो दिन तक कुछ पता ही नहीं चला और वो डेड बॉडी के पास बैठ करके गेम खेलता रहा। ऐसी ऐसी समस्याएं कहाँ से आ रही हैं समाज में? क्योंकि उस कम उम्र में माता ने जिद करके, पिता ने जिद करके या बच्चे की जिद के सामने माता पिता झुक गए और झुक करके गलत तरह से परवरिश की। इसीलिए सभी से मेरा ये आग्रह है कि बीतक में जो शिक्षा दी गई है कि बाल्य अवस्था में जो चीज़ दी जाती है वो चीज़ हृदय में हमेशा के लिए बस जाती है, उसको याद रखें। क्योंकि वाणी और बीतक में जो अध्यात्म है वो सिर्फ आत्मिक विकास नहीं करता, आत्मिक विकास के साथ में भौतिक उन्नति के लिए भी, पारिवारिक उन्नति के लिए भी बहुत कुछ सिखाता है। तो उसमें से एक ये प्रसंग भी है। तो उसमें श्री देवचंद्र जी ने एक दृष्टांत दिया कि ध्रुव को चरण भगवान के भय पाँच वर्ष सो प्राप्त। ध्रुव को पाँच वर्ष की उम्र में भगवान विष्णु के चरण कमल प्राप्त हो गए थे। ये तो विष्णु पुराण के आधार पर सबको पता है। प्रहलाद भी बचपन से ही भक्ति के मार्ग में लग गए थे। अच्छा, दूसरों का उदाहरण हम दें, उससे अच्छा श्री देवचंद्र जी का ही उदाहरण देख लीजिए। ग्यारह वर्ष की मन अवस्था में उनके मन में ये इच्छा उत्पन्न हो गई कि मुझे परमात्मा की प्राप्ति करनी है, तो वहाँ से वह निकल पड़े। तो उनका स्वयं का अनुभव भी है, शास्त्रों का प्रमाण भी है। तो इसलिए उन्होंने कहा कि मिहिर राज को आप बुला करके लेके आइए। अब आगे गोवर्धन जी मिहिर राज जी को लेकर के अंदर आए। अब कह रहे हैं, तब आए चरणों लगे सिर पर धरे हाथ। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की। श्री देवचंद्र जी के चरणों में आए श्री मिहिर राज जी, चरणों में प्रणाम किया तो उन्होंने सिर पर आशीर्वाद स्वरूप हाथ रखा। अब ये समय कौन सा है? बारह वर्ष दो महीना और दस दिन की अवस्था हुई है मिहिर राज जी की। ये संवत सोलह सौ सतासी का समय है। जब इससे छः दिन पहले, मतलब जब उनकी अवस्था बारह वर्ष दो महीना और चार दिन की थी, तब तब से उनके मन में इच्छा थी कि मुझे देवचंद्र जी से मिलना है। छः दिन के बाद में वो भाई से जिद करके पहुँचे और श्री देवचंद्र जी के चरणों में उन्होंने प्रणाम किया और वहाँ से उन्होंने तारतम ज्ञान ग्रहण किया। कह रहे हैं, आए के चरणों लगे तब ही दई निध तत्क्षण हृदय मिने आए बैठी जागृत बुद्ध। ज्यों ही श्री देवचंद्र जी के चरणों में आकर के प्रणाम किया, अब बातिनी रूप से, मतलब गुप्त रूप से तो श्री मिहिर राज जी के हृदय में तभी जागृत बुद्धि आ गई। तभी राज जी ने उनको अखंड का ज्ञान दे दिया। हाँ, प्रगट वो बाद में हुआ, लेकिन अब क्योंकि देवचंद्र जी के अंदर विराजमान राज जी को पता है कि इनके अंदर जो इंद्रावती की आत्मा है, इन्हीं के द्वारा आगे जागनी की लीला होनी है, तो उन्होंने तारतम ज्ञान दिया। अब आगे किस तरह से श्री मिहिर राज जी के द्वारा अब वो मिहिर राज जी कैसे सेवा करने लगते हैं, अपनी आत्म जागृति के लिए वो किस तरह से प्रयासरत हैं, अपने अंदर के एक एक अवगुण को कैसे वो ढूंढ करके निकालने का प्रयास करते हैं और कैसे वो कसनी करते हैं। कसनी करते करते, कसनी मतलब कसौटी, अब तपस्या समझ लीजिए सामान्य भाषा में कहें तो, कि अपने अंदर के अवगुणों को, अपने अंदर के विकार को निकालने के लिए अपना आहार भोजन भी कम करते करते दो पैसे के वजन के बराबर, समझ लीजिए कि दो पैसे में कितना वजन होता होगा, ये मान करके भी चले कि पहले के जो पैसे थे थोड़े बड़े हुआ करते थे, तब भी कितना होगा, एक कौर दो कौर, सिर्फ उतना भोजन वो ग्रहण करते थे कि सिर्फ प्राण चल सके, चर्चा सुना जा सके। तो उन्होंने भोजन भी करना बंद किया, तो उनकी अवस्था कैसे हुई, फिर उस अवस्था से वो किस तरह से देवचंद्र जी बाहर लेकर के आए, फिर मिहिर राज जी को अरब भेजा गया, अरब में कैसे उन्होंने खेताबाई को जगाने का प्रयास किया, फिर किस तरह से वापस आए, और फिर देवचंद्र जी और मिहिर राज जी के बीच में दूरी कैसे बनी, ये सारी चर्चा सुनेंगे हम कल। अब समय पूरा होता है, चौपाई दोहराई है। आए के चरणों लगे तब ही दई नीध। अब तत्खिन हृदय मिने। आए बैठी जागृत बुध। आए बैठी जागृत बुध। बोलो श्री Prannath प्यारे की, बोलो श्री Satguru महाराज की। प्रणाम।